हेलो बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में। आज के लेक्चर में हम SOLUBILITY के बारे में समझेंगे। देखो, SOLUBILITY वाला जो टॉपिक है वो बहुत ही आसान होता है, क्वेश्चन उसके बहुत ही आसान आते हैं, ठीक है। लेकिन jee मेन और नीट तक जो क्वेश्चन है jee, अ, SOLUBILITY के, वो काफी इजी रहते हैं, और jee एडवांस के जो टॉपिक्स होते हैं वो थोड़े से अच्छे होते हैं। तो मैं आपको बता दूंगा कि jee मेन और नीट वालों को कहां पे रुकना है और jee एडवांस वाले मेरे साथ आगे बढ़ेंगे, ठीक। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वेलकम है आपका इस लेक्चर में SOLUBILITY के। अपन पूरा डिटेल में SOLUBILITY आज कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले डिफाइन करेंगे SOLUBILITY की बेसिक डेफिनेशन क्या है। SOLUBILITY एक्चुअल में आप डिफाइन करते हो ग्राम पर लीटर में भी डिफाइन करते हो, ग्राम पर एमएल में भी डिफाइन करते हो, मोल पर लीटर में भी डिफाइन करते हो, अलग-अलग टाइप से आप SOLUBILITY डिफाइन करते हो। लेकिन यहां पर जो हम SOLUBILITY डिफाइन करेंगे वो कैसे डिफाइन करेंगे, हम यहां पर SOLUBILITY डिफाइन करेंगे मोल पर लीटर, यानी कि कॉन्सेंट्रेशन के टर्म में। जैसे अगर मैं डेफिनेशन लिखूं इसकी, किसकी, SOLUBILITY की, तो डेफिनेशन क्या होगी, the number of moles of, the number of moles of sparingly soluble salt या पार्शली सॉल्युबल, स्पेरिंगली को पार्शली भी बोलते हैं ना, स्पेरिंगली और ब्रैकेट में लिख सकते हो आप partially soluble, the number of moles of sparingly soluble salt dissolve in, dissolve in 1 litre of the solution, 1 litre of the solution. तो बेटा डेफिनेशन पढ़ो, क्या कह रहे हैं कि सॉल्ट के स्पेरिंगली सॉल्युबल या पार्शियली सॉल्युबल सॉल्ट के कितने मोल तुमने डिसॉल्व किए 1 लीटर ऑफ द सॉल्यूशन में। तो डेफिनेशन थोड़ी मिलती जुलती नहीं लग रही? यस, मोलैरिटी से मिलती जुलती डेफिनेशन है, उसी मोलैरिटी को हम कॉन्सेंट्रेशन भी बोलते हैं यहां पर, है ना। तो जो SOLUBILITY है, SOLUBILITY को हम लिखेंगे एस और ये लिखेंगे number of moles of salt, number of moles divided by क्या लिखेंगे, volume, volume of solution in litres. तो number of moles divide by volume किसका, सॉल्यूशन का इन लीटर्स। और इसी को ही हम क्या बोलते हैं, कॉन्सेंट्रेशन भी बोलते हैं, या आप क्या बोलते थे, मोलैरिटी भी बोलते थे, है ना। तो जो SOLUBILITY लेते हैं वो इन टर्म्स ऑफ मोलैरिटी या कॉन्सेंट्रेशन के टर्म में हम लेते हैं। बहुत सिंपल सी बात है ना। जैसे कोई भी आपको एक पर्टिकुलर क्वेश्चन ले लेता हूं, कोई भी आपको यहां पर सॉल्ट के मोल दे रखे हो और सॉल्यूशन का वॉल्यूम दे रखा हो तो आप कर सकते हो, सिंपल है। जैसे find SOLUBILITY of SOLUBILITY of 2.35 gram AgI in 10 litre solution. तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको वेट दे रखा है, वॉल्यूम दे रखा है। तो सबसे पहला काम आप मोल निकालोगे। मोल किसके? एजीआई के। तो एजीआई के मोल कितने आ जाएंगे? 2.35 डिवाइडेड बाय एजीआई का मॉलिक्यूलर वेट निकालना जरा। एजीआई का मॉलिक्यूलर वेट हो जाएगा, सिल्वर का होता है 108 और इसका होता है 127, तो ये हो गया 8 और 7 15, 2 और 1 3 2, 235 हो गया है ना। तो ये हो जाएगा आपका 235। डिवाइड करोगे तो 10 की पावर माइनस टू आ जाएगा, ये 0.01। तो ये मोल आ गए। वॉल्यूम बताना कितना दिया है, volume of solution in litres कितना है, 10 लीटर दिया है। तो SOLUBILITY यहां से आपकी आ जाएगी S is equal to mole कितने हैं 10 की power minus two divided by volume कितना है 10, तो SOLUBILITY 10 की power minus three mole per litre इसकी यूनिट। बड़ा सिंपल सा है, ठीक है। तो कभी अगर इस तरीके से आपको क्वेश्चन दिया जाए, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, SOLUBILITY आप आसानी से निकाल सकते हो, ठीक है। फटाफट से इसको पॉज करके नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ रहे हैं। अब हम रिलेशन डेवलप कर रहे हैं किसके बीच में, एस और केएसपी के बीच में। एस तो मैंने बता दिया आपको SOLUBILITY है, केएसपी है SOLUBILITY प्रोडक्ट, ठीक है। ये उसी तरीके से जैसे इक्विलिब्रियम के लिए अपन इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखते थे ना, सेम वैसे ही लिखेंगे अपन, है ना, केसी जैसा लिखेंगे। तो ध्यान से देखो, मैं एक अपनी तरफ से सॉल्ट ले लेता हूं ए एक्स बी वाई, इसके लिए समझा रहा हूं, आप मुझे ब्रेक करके बता दो जरा। ए एक्स बी वाई एक सॉल्ट है, इसको ब्रेक करोगे तो ये कैसे टूटेगा, X A Y plus plus Y B X minus. ध्यान से देखो, ए एक्स बी वाई कैसे टूटेगा, एक्स आयन किसके हैं, ए वाई प्लस के हैं, और बी कैसे टूटेगा, वाई आयन किसके हैं, बी एक्स माइनस के हैं। बड़ा सिंपल है। जैसे, जैसे NaCl को तोड़ो, या चलो AgCl ले लेते हैं, AgCl को तोड़ो, कैसे टूटेगा, Ag प्लस और Cl माइनस, बड़ा सिंपल सा है, ऐसे टूटेगा ना। अगर मैं एक और समझाऊं, सपोज मेरे पास लिखा है MgCl2, इसको तोड़ना जरा कैसे टूटेगा, Mg2 प्लस और 2 टाइम्स Cl नेगेटिव। बड़ा आसान है, जितने आयन है वो लिख लो, Mg और चार्ज कितना आएगा, जितना यहां पर लगा हुआ है 2 प्लस, और Cl कितने हैं 2, और चार्ज कितना आएगा, कितने Mg के आयन है उसका चार्ज हो जाएगा। बड़ा सिंपल है। जैसे CA3 PO four whole twice, इसको तोड़ना जरा, कैसे टूटेगा? तीन आयन किसके मिलेंगे? कैल्शियम टू पॉजिटिव के, और दो आयन किसके मिलेंगे? पीओ फोर थ्री नेगेटिव के। मतलब इस तरीके से तोड़ना, ये तो आप नॉर्मल जानते हो ना। MgCl2 कैसे टूटता है, CA3PO4 whole twice कैसे टूटता है, AgCl कैसे, ये तो सिंपल आयन है, आयन तो आप जानते हो, ब्रेक करके देख लो। कैल्शियम पे टू पॉजिटिव चार्ज होगा, अगर आप ऐसे लिख के देखना चाहते हो तो ऐसे भी देख लो। क्या ये जो दो है ये इसका चार्ज बन जाएगा प्लस में, और ये जो तीन है वो इसका चार्ज बन जाएगा माइनस में, ऐसा। ये जो दो है ये इसका चार्ज बन जाएगा प्लस में, और यहां पर मैं एक लिख सकता हूं, ये इसका चार्ज बन जाएगा माइनस में। यहां वन वन लिख लो, वन इसका चार्ज बन जाएगा प्लस में, और ये वन इसका चार्ज बन जाएगा माइनस में। भाई आप ऐसे भी कर सकते हो ना, ठीक। तो ये मैं हटा देता हूं, आप इस तरीके से कर सकते हो, चार्ज भी आप ऐसे डिस्ट्रीब्यूट करके लिख सकते हो। तो मैंने इन जनरल कोई एक पर्टिकुलर सॉल्ट ले लिया ए एक्स बी वाई, ठीक है। तो ये क्या होगा? सॉलिड। और पानी में हम यूजुअली बात करते हैं तो हम क्या लिखेंगे यहां पर? आयन है तो उसके आगे एक्वस लगा देते हैं, ठीक। इसके लिए कुछ कांस्टेंट हम मान लेते हैं जिसको मैं लिख रहा हूं केएसपी। अब केएसपी को कैसे लिखते हैं? मैं ये बोल रहा हूं कि let let solubility of let solubility of salt is S. अगर एस इसकी SOLUBILITY बोल दी तो आप जरा ध्यान से सुनना, अगर मैंने किसी पर्टिकुलर सॉल्ट के लिए SOLUBILITY बोली एस है, इसका मतलब SOLUBILITY वो कॉन्सेंट्रेशन होती है जो सारी की सारी कन्वर्ट हो जाती है किसमें, ए वाई प्लस और बी एक्स माइनस, मतलब आयंस में। तो हमें क्या करना है, एट इक्विलिब्रियम हम ये लिखेंगे कि इस ये पूरा का पूरा खत्म हो गया, जितना आपने SOLUBILITY यहां ली, ध्यान से सुनना, जितना आपने SOLUBILITY यहां ली वो सारी की सारी उसमें कन्वर्ट होगी आयंस फॉर्मेशन में। तो ये खत्म हो गया, ये कितना आएगा एस, यहां कोएफिशिएंट क्या लगा है एक्स, तो एक्स इंटू एस, ये कितना आएगा ये भी एस, कोएफिशिएंट क्या लगा है वाई, तो वाई इंटू एस। जितना एस यहां है उसको यहां भेज दो और कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर दो। फिर से सुनो, जितना एस यहां पर है वो पूरा का पूरा भेज दो और कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर दो। अब आप केएसपी बहुत आसानी से लिख सकते हो, क्या KSP is equal to X S इसकी पावर एक्स, ठीक है, और वाई एस इसकी पावर वाई, जैसे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखा करते थे, ये तो डिस्कार्ड कर दिया आपने। तो यहां से केएसपी क्या आ गया, केएसपी आ गया एक्स की पावर एक्स, वाई की पावर वाई और एस की पावर एक्स प्लस वाई। अगर सपोज कभी आपकी जिंदगी में तीन आयन दे दिए जाएं तो उसको जेड मान लोगे, भाई तीन आयन दिए जाएं तो उसको जेड, तो x की पावर x, y की पावर y, z की पावर z, s की power x plus y plus z, ऐसा भी हो सकता है, है ना। तो यूजुअली आपको दो आयन का ही सॉल्ट दिखता है, मैं तीन वाला भी एग्जांपल आपको सिखा दूंगा, है ना। तो केएसपी का ये फाइनल फॉर्मूला आपको याद रखना है, बहुत ध्यान रखना। jee मेन और नीट वाले बच्चे, एडवांस वालों को तो ये करना ही होता है, jee मेन और नीट वाले बच्चे जो हैं वो ये डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखेंगे और इसको अप्लाई करेंगे। कैसे अप्लाई करना वो मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, फटाफट से इसको नोट करो।
चलो आगे बढ़ते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे कोई भी आपको यहां सॉल्ट दे रखा है, आपको एक्स बताना है, वाई बताना है और केएसपी का रिलेशन लिखना है। कैसे? एक्स एक्चुअल में क्या होता था, देखो जरा ध्यान से, एक्स क्या होता था, एक्स अगर मैं आपसे एक्स पूछूं, बताओ जरा ये एक्स क्या बोलोगे, ये आप बोलोगे कि ए वाई प्लस के आयन है। एक्स क्या बोलोगे, ए वाई प्लस के आयन है ये, है ना। और यहां क्या बोलोगे, वाई क्या बोलोगे, वाई बोलोगे बेटा बी एक्स माइनस के आयन है। किसके, बी एक्स माइनस के आयन है वाई, है ना। इस तरीके से बोलोगे आप। चलो आगे बढ़ते हैं, बताना जरा यहां पर एक्स क्या होगा, एक्स होगा कैटायन के कितने हैं, आप ऐसे याद रखो, एक्स क्या है, कैटायन कितने हैं और वाई क्या है, एनायन कितने हैं। तो देखो जरा एजी के यहां पर मैं वन लिख सकता हूं, एजी के यहां पर मैं वन लिख सकता हूं, यहां पर वन लिख सकता हूं। तो ये जो वन और वन लिखा है ना, यही आपके एक्स और वाई हैं। तो एक्स वन है, वाई वन है, केएसपी क्या होगा, केएसपी होगा एक्स की पावर एक्स इंटू वाई की पावर वाई इंटू एस की पावर एक्स प्लस वाई, मतलब फाइनली एस स्क्वायर आ गया आपका। बहुत आसान है, इस तरीके से क्वेश्चन होते हैं। एस दे देंगे, केएसपी पूछ लेंगे, केएसपी देकर एस निकलवा लेंगे। ऐसे क्वेश्चन आते हैं भाई, सिंपल आते हैं एग्जाम में। यहां बताओ इसको कितना लिख दूं मैं, वन, और ये तो चमकता हुआ टू दिख ही रहा है। तो एक्स हो गया यहां पर वन और वाई हो गया आपका टू, तो केएसपी क्या आ गया, केएसपी आ गया वन की पावर वन इंटू टू की पावर टू इंटू एस की पावर वन प्लस टू, मतलब कितना, फोर एस क्यूब। कितना आसान है, है ना। अगला देखो, यहां चमकता हुआ दिख रहा है तीन और ये दो, ये चार मत ले लेना, ये अपने आप में एक आयन होता भैया, गलती मत करना। ये पीओ फोर थ्री नेगेटिव अपने आप में ही एक आयन है पूरा, है ना। तो सी ए टू प्लस जो है वो तीन होंगे और पीओ फोर थ्री माइनस ये क्या होंगे, दो होंगे। तो यहां से आपका एक्स आ गया तीन और वाई आ गया दो, तो केएसपी आ गया तीन की पावर तीन इंटू दो की पावर दो इंटू एस की पावर तीन प्लस दो। ये कितना हो जाएगा, तीन की पावर तीन कितना होता है ट्वेंटी सेवन, और इंटू फोर, ट्वेंटी सेवन इंटू फोर कितना, वन जीरो एट आ जाएगा, इंटू एस की पावर फाइव, सही है ना, ट्वेंटी सेवन इंटू फोर, हम्म सही है, ठीक। इस तरीके से लिखना बड़ा आसान है। अगला देखो, एम जी टू प्लस के आयन कितने हैं, एक, बी आर माइनस कितने हैं, दो, बस हो गया काम। के एस पी ये किस जैसा हो गया, ये हो गया आपका इस टाइप का। देखो वन टू वाला केस है, वन टू वाला, तो सीधे लिखो क्या, फोर एस क्यूब, सिमिलर इसी जैसा ही है ये, है ना। तो ऐसे आपको रिलेशन लिखने हैं। अगर आप ये लिखना सीख गए ना, मतलब मजा आ गया आपको। एग्जाम में बहुत आसान क्वेश्चन आते हैं ना, फटाफट से नोट करो जल्दी से पॉज करके। आगे बढ़ते हैं।
अगला देखना जरा बहुत ध्यान से देखना, Hg यहां पर Hg ये वन लिखूंगा तो Hg यहां पर Hg टू प्लस बोलो इसको एक्चुअल में, Hg टू प्लस कितने हैं वन, और Cl माइनस कितने हैं टू, तो ये भी उसी जैसा केस हो गया क्या, वन की पावर वन इंटू टू की पावर टू इंटू एस की पावर वन प्लस टू, यही है ना आपका केस। देखो क्या आ गया, फोर एस क्यूब, सिंपल, इससे आसान क्या मिलेगा आपको। अगला देखो, अगले वाले में भयंकर स्टार लगा लो, जितने स्टार लगाओ उतने कम है, क्योंकि पहली बार में लोग इसको गलत कर देते हैं। एक्चुअल में होता क्या है, ये जो Hg2Cl2 है ना, Hg2Cl2 टूटता है तो Hg2 टू प्लस ये अपने आप में एक आयन होता है और दो Cl माइनस, ध्यान से सुनना जरा, जब ये ब्रेक होता है तो Hg2 टू प्लस अपने आप में आयन है, इसको मर्क्यूरस आयन बोलते हैं। Hg Hg के बीच में यहां कोवेलेंट बॉन्ड होता है और इस पर प्लस और इस पर भी प्लस होता है, तो ये अलग अलग आयन नहीं होते, ये अपने आप में ही एक आयन है। इसका मतलब X यहां पर वन लेना है, कई लोग यहां से देख के टू लेने लगते हैं। फिर से सुन लो, अच्छा सवाल है इसलिए दोबारा बता रहा हूं। क्या Hg2Cl2 जो होता है ये वाला, ये अपने आप में एक आयन है। कौन? Hg2Cl2। मैं ये वाला जो पार्ट है ये ये अपने आप में एक आयन है, तो ये आप वन काउंट करोगे, इस पूरे को आप ऐसे लिखोगे वन, तो ये वन काउंट करोगे और दो Cl नेगेटिव है तो दो यहां आएगा, तो अब ये क्या आ गया, Ksp is equal to, similar यही केस हो गया, तो क्या आ गया फोर एस क्यूब। इतना आसान है, बस आप ध्यान रखना ये है ना। चलो आगे बढ़े, CaF2, Ca कितने हैं, Ca2 प्लस एक और F माइनस कितने हैं दो, सिमिलर यही केस है, तो क्या आ गया फोर एस क्यूब। कितना आसान है, समझ रहे हो ना, बड़ा सिंपल है SOLUBILITY वाला टॉपिक। अगला देखो, ये ध्यान से देखना, Ag प्लस और ये पूरा का पूरा SCN माइनस होता है, थायोसाइनेट इसको बोलते हैं। Ag प्लस और ये थायोसाइनेट आयन SCN माइनस, ये अपने आप में एक आयन है, तो ये वन ये वन, तो Ksp क्या आ गया, वन की पावर वन इंटू वन की पावर वन इंटू एस की पावर वन प्लस वन, मतलब सिंपल एस स्क्वायर आ गया। ऐसे करना है आपको, समझ गए बात, मतलब बहुत आसान है, बस देख लो एक बार कैसे लिखना है ना, फटाफट से नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। चलो अगला देखना, अगर मैं आगे बात करूं और सॉल्ट देख लो जरा, डिफरेंट टाइप के सॉल्ट ले रखे मैंने। S R F two, S R कितने हैं यहां पर, एस आर टू प्लस एक, एफ कितने, एफ माइनस दो, तो के एस पी क्या आ गया, वन की पावर वन इंटू टू की पावर टू इंटू एस की पावर वन प्लस टू, तो कितना आ गया फोर एस क्यूब। बड़ा आसान। अगला सी एस यू थ्री में सी ए एक आयन हो गया और सी ओ थ्री वाला अलग आयन हो गया, ठीक है, तो दोनों एक एक हो गए, तो ये क्या आ गया के एस पी, वन की पावर वन इंटू वन की पावर वन, लग रहा सिंपल, वन प्लस वन, एक्चुअल में सिंपल भी है ये, है ना, बड़ा आसान है। बी एस ओ फोर में बी ए अपने आप में एक आयन है और एस ओ फोर वाला अपने आप में एक आयन है, तो वन वन, सिमिलर इसी जैसा केस।
सीधा क्या लिखूंगा, एस स्क्वायर। इस टाइप से देखना है। C U S, C U two plus एक आयन, एस टू माइनस एक आयन, सिमिलर यही केस, एस स्क्वायर। ठीक है, फटाफट से पॉज करके नोट करो। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला देखना जरा, ये जो मैंने दिया है ये सॉल्ट नहीं है, पीबीओएच होल ट्वाइस, ये बेस है। तो आप एसिड बेस सॉल्ट सबके लिए ही लिख सकते हो। मैंने एक एग्जांपल बेस का भी ले लिया यहां पर। बताओ Pb two plus X one हो गया, OH माइनस कितने हैं, दो, तो ये टू हो गया। तो केएसपी क्या आ गया यहां पर, वन की पावर वन इंटू टू की पावर टू इंटू एस की पावर वन प्लस टू, मतलब फोर एस क्यूब। सिंपल। अगला, अब ध्यान से देखना, ये जो होता है ना Ag2C2O4, इसमें क्या होता है, Ag प्लस होता है और C2O4 two minus, oxalate ion बोलते हैं इसको। तो ये पूरा का पूरा अपने आप में एक आयन है, तो Y1 हो गया, और Ag प्लस कितने लगे हैं, दो, ऐसा होता है ये, है ना। तो ऑक्सलेट आयन अपने आप में एक होता है, तो Ksp आ गया टू की पावर टू इंटू वन की पावर वन इंटू एस की पावर टू प्लस वन, मतलब अगेन फोर एस क्यूब। बड़ा सिंपल सा है, है ना। PbI2, Pb एक आयन और I माइनस एक आयन हो गया, Pb2 प्लस और I माइनस, तो Pb2 प्लस वन और I माइनस कितने, दो, तो Ksp क्या आ जाएगा, देखो ये केस मैच कर रहा है, मतलब फोर एस क्यूब। बड़ा सिंपल है, ऐसे ही लिखना आपको। अब आपको मैं बताता हूं कि अगर तीन आयन मिल जाए, ध्यान से देखो जरा, अगर यहां मैं बात करूं तो यहां तीन आयन आ रहे हैं, तो एक्स क्या बोलूंगा मैं, तीन। देखो जरा ध्यान से, ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया और ये जेड हो गया। अब कई लोग यहां गलती करते हैं कि इसको भी तोड़ने लगते हैं। भाई ये अपने आप में वन स्पीसी काउंट होता है, ये एक स्पीसी होगा, मतलब AlF6 3 नेगेटिव अपने आप में एक स्पीसी, इसको नहीं तोड़ना, ठीक है। तो तीन ये, तीन ये और दो ये, तो एक्स तीन, वाई तीन और जेड कितना, दो। एक्स तीन, वाई तीन और जेड दो, मतलब केएसपी क्या आ जाएगा, एक्स की पावर एक्स इंटू वाई की पावर वाई इंटू जेड की पावर जेड इंटू एस की power x plus Y plus Z, तीन प्लस तीन प्लस दो। चेक कर लेते हैं एक बार, सही लिखा है, तीन की पावर तीन, तीन की पावर तीन, दो की पावर दो, सही है, है ना। अब जरा इसको मल्टीप्लाई कर लो, तीन की पावर तीन कितना होता है, सत्ताईस इंटू सत्ताईस और इंटू चार, इसको जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये टू नाइन वन सिक्स आएगा, इंटू एस की पावर कितनी हो जाएगी, two nine one six into S की पावर, एस की पावर कितनी, तीन और तीन छह और दो आठ, एस आएगा टू नाइन वन सिक्स। चेक कर लो जरा, ट्वेंटी सेवन इंटू ट्वेंटी सेवन और फोर से मल्टीप्लाई करना, तो ये हो गया आपका वन एट्टी नाइन और ये हो गया आपका फिफ्टी फोर, ठीक है। तो नौ और आठ और चार बारह, एक छः और एक सात एक आठ इंटू फोर, छत्तीस तीन चार दूनी आठ तीन ग्यारह एक सात चौके अट्ठाईस उनतीस, सही है। टू नाइन वन सिक्स एकदम परफेक्ट है, सही आया था, ठीक है, याद था मुझे तो मैंने डायरेक्ट लिख दिया था, मल्टीप्लाई करके भी देख लिया, टू नाइन वन सिक्स आ रहा है, ठीक है। तो अगर आपके पास तीन आयन आ जाए, अगर आपके पास तीन आयन आ जाए तो भी आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, इस तरीके से अप्लाई करना। चार भी आ गए तब भी कर लेना, इसी तरीके का ट्रेंड फॉलो कराना है, ठीक है। फटाफट से पॉज करके नोट कर लो। आगे बढ़ते हैं, अब कहानी अपनी क्या आती है वो देखना जरा। अब मुझे जरा ध्यान से सुनना मैं क्या कहना चाह रहा हूं। SOLUBILITY का क्वेश्चन कैसा आता है, आपको केएसपी दिया जाता है, एस निकलवा लेते हैं, एस दिया जाता है, केएसपी निकलवाते हैं। न्यूमेरिकल कर लें जरा, चलो ठीक है न्यूमेरिकल इसके कर लेते हैं तो आपको मजा आ जाएगा। मैं आपको कॉमन आयन अभी पढ़ा रहा हूं, पहले मैं आपको कुछ न्यूमेरिकल करवा देता हूं, ध्यान से देखना जरा, है ना। क्वेश्चन कुछ ऐसा है, find find KSP, find KSP या find SOLUBILITY, find SOLUBILITY of AgI, AgCl ले लो, है ना, फाइंड SOLUBILITY ऑफ AgCl, और आपको ब्रैकेट में इनका केएसपी दे रखा है, मतलब केएसपी दे रखा होगा एस निकलवा दे देंगे, और एस दे रखा होगा केएसपी निकलवा लेंगे, ऐसे ही क्वेश्चन होते हैं। तो केएसपी ऑफ केएसपी दे रखा है एजीसीएल का, आपको क्या निकालना है, SOLUBILITY। अब मुझे जरा बताना रिलेशन क्या लिखोगे, अगर एजीसीएल है, क्या है, एजीसीएल है, ठीक है, तो रिलेशन क्या आएगा, वन की पावर वन इंटू वन की पावर वन इंटू एस की पावर वन प्लस वन। क्यों, एक ही एजी प्लस और एक ही सीएल माइनस है, मतलब ये क्या आ गया बेटा तुम्हारा, एस स्क्वायर आ गया, एस स्क्वायर आ गया, केएसपी दिया है टेन की पावर माइनस टेन और एस स्क्वायर, तो एस कितना आ गया, अंडर रूट टेन की पावर माइनस टेन, मतलब टेन की पावर माइनस फाइव। इस टाइप के सिंपल क्वेश्चन होते हैं, आपको कुछ भी यहाँ केएसपी दे दिया जाए, रिलेशन लिखना सीख लो, ऐसे अटेम्प्ट करना है। अगर आपको SOLUBILITY दे रखी होती, केएसपी निकलवाना था, तो आप यहां SOLUBILITY पुट कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो वन स्टेप क्वेश्चन ही होते हैं, अभी तक जितना अपन ने पढ़ा उससे वन स्टेप क्वेश्चन ही आएंगे। केएसपी और एस का रिलेशन, एस देकर केएसपी निकलवाएंगे, केएसपी देकर एस निकलवाएंगे, बस इससे ज्यादा और कुछ नहीं पूछेंगे अभी तक जितना पढ़ा है, ठीक है। फटाफट से इसको नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं।
अब चलते हैं अपन effect of common ion on solubility. अब ये इसका मतलब क्या है, कॉमन आयन आने का मतलब क्या है, एक्चुअल में होता क्या है, आपको एक सॉल्ट दिया जाएगा, ठीक है, आपको एक सॉल्ट दिया गया स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट, और आपको एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट या स्ट्रॉन्ग सॉल्ट दे देंगे, तो उन दोनों में कोई ना कोई आयन कॉमन होगा, उसी को अपन बोलते हैं कॉमन आयन इफेक्ट, ठीक है। अब वो करता क्या है उसके बारे में अपन लिख लेते हैं, effect of common ion on solubility. तो पहले मैं स्टेटमेंट लिख रहा हूं, क्या, the solubility of salt, the solubility of salt, the solubility of salt decreases by adding, by adding common ion, है ना, <laughs> बाय एडिंग कॉमन आयन। आपने कॉमन आयन ऐड किया, SOLUBILITY डिक्रीज हो जाएगी। कैसे, समझ लेते हैं जरा, समझ लेते हैं जरा कैसे। मेरे पास एक सॉल्ट है AgCl, ठीक है, ये कैसे टूटेगा, Ag प्लस और Cl माइनस, और इसका कुछ Ksp आपको गिवन रहेगा, ठीक है, मुझे याद है तो मैं लिख देता हूं, वैसे क्वेश्चन में दिया जाता है 10 की पावर माइनस टेन होता है, ये आपको गिवन रहते हैं, ठीक। अब आपने इस सॉल्ट को NaCl में डाल दिया, NaCl के सॉल्यूशन में डाल दिया, तो NaCl कैसे टूटता है बेटा बताना जरा। NaCl एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है तो Na प्लस और Cl माइनस में टूटेगा। NaCl एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है तो Na प्लस और Cl माइनस में टूटेगा। आपको जो सॉल्यूशन दिया जाएगा जिसमें आपको उस पार्शियली सॉल्युबल सॉल्ट को डालना है, वो सॉल्यूशन स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का होगा। फिर सुन लो क्या बोल रहा हूं, मेरे पास एक कंटेनर है, आप ऐसा समझो, आप कुछ ऐसा समझो कि मेरे पास एक कंटेनर है ये, ठीक है, देखना जरा, मेरे पास एक कंटेनर है, इसमें क्या डाला मैंने, इसमें मेरे पास NaCl सॉल्यूशन है, ठीक है, NaCl का सॉल्यूशन है, NaCl सॉल्यूशन है, और इसमें मैं क्या ऐड कर रहा हूं, इसमें मैं ऐड कर रहा हूं सिल्वर क्लोराइड। ध्यान सुनना, मेरे पास इधर सॉल्यूशन क्या है, NaCl का है, और मैं इसमें क्या ऐड कर रहा हूं, सिल्वर क्लोराइड। देखते जाना आप ध्यान से। तो NaCl के सॉल्यूशन में जब सिल्वर क्लोराइड को ऐड करोगे तो आपको एक आयन तो कॉमन मिलेगा ना। देखो AgCl जब सॉल्यूशन में जाएगा तो ब्रेक होगा Ag प्लस Cl माइनस में, और NaCl जो सॉल्यूशन में प्रेजेंट है वो Na प्लस और Cl माइनस। जिस सॉल्यूशन में आप डालते हो वो सॉल्यूशन आपको मिलता है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का। जिस सॉल्यूशन में आप सॉल्ट को डाल रहे हो वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है, या स्ट्रॉन्ग सॉल्ट बोल सकते हो।
और जो डालते हो वो होता है पार्शियली सॉल्युबल सॉल्ट। तभी आपको एक का केएसपी दिया जाएगा और एक का नहीं दिया जाएगा, कुछ भी नहीं देते इसका, बस कॉन्सेंट्रेशन बता देते हैं, पार्शियली सॉल्युबल सॉल्ट। तो जिसको आप डालते हो वो पार्शियली सॉल्युबल सॉल्ट होता है, जिसमें डालते हो वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट यूजुअली आपको दिया जाता है, ठीक है। अगर दोनों ही सॉल्ट हो और दोनों ही वीक हो, दोनों का ही केएसपी दिया हुआ हो, दोनों में ही कॉमन आयन हो, तो उस टॉपिक को साइमल्टेनियस SOLUBILITY बोलते हैं। वो jee मेन और नीट पे नहीं है, jee एडवांस में, जो कि मैं अभी पढ़ाऊंगा। अभी क्या बता रहा हूं मैं, ये जो कॉमन आयन वाला है ना SOLUBILITY का टॉपिक, ये jee मेन और नीट के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ध्यान से देखते जाना जरा। अब मैं क्या कह रहा हूं आपसे, AgCl को तोड़ा ऐसे, NaCl को तोड़ा ऐसे, ठीक। अब मुझे एक बात बताओ, अगर मैं आपसे बोलूं कि मैंने AgCl को NaCl में डाल दिया, तो Cl माइनस ऑलरेडी प्रेजेंट थे ना सॉल्यूशन में, सही ना, Cl माइनस ऑलरेडी प्रेजेंट थे। अगर Cl माइनस ऑलरेडी प्रेजेंट थे तो Cl माइनस की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगी, और Cl माइनस की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगी तो रिएक्शन कहां जाएगी, बैकवर्ड जाएगी। फिर से सुन लो, मान लो मेरे पास AgCl ही था, सिर्फ AgCl था, तो टूटेगा Ag प्लस में और Cl माइनस में, ऐसे ही टूटेगा ना। लेकिन अगर मैंने NaCl के साथ AgCl डाल दिया तो AgCl टूटेगा और NaCl भी टूटेगा, तो Cl माइनस की कॉन्सेंट्रेशन यहां से जो कुछ आएगी वो यहां पर ऐड होगी, मतलब Cl माइनस की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगी, रिएक्शन बैकवर्ड जाएगी, ठीक है। तो इस वाली चीज को मैं यहां पर अच्छे से लिख देता हूं, क्या कि Cl माइनस कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज होगी, ली चैटलियर प्रिंसिपल लग रहा है ना, Cl माइनस कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज होगी, क्यों, NaCl से भी तो कुछ Cl माइनस आएगा ना, तो वो क्या करेगा, Cl माइनस बढ़ जाएगी यहां पर, तो रिएक्शन को कहां ले जाएगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में। तो Cl माइनस बढ़ती है, ध्यान रखना, जब भी कॉमन आयन लगता है ना, कॉमन आयन, तो कॉमन आयन से प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाती है, और प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन, क्योंकि प्रोडक्ट में ही तो आयन मिलेंगे, तो प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन अगर बढ़ जाएगी तो रिएक्शन बैकवर्ड जाएगी ना भाई, उस तरफ जाएगी रिएक्शन भैया, है ना। तो रिएक्शन बैकवर्ड जाने का मतलब क्या है, रिएक्शन बैकवर्ड जाने का मतलब ये है कि ये सॉलिड फॉर्म कर रहा है, मतलब ये जो आयन थे ये आयन आपस में कंबाइन होके बैकवर्ड जा रहे हैं, मतलब सॉलिड फॉर्म कर रहे हैं, मीन SOLUBILITY कम हो रही है। SOLUBILITY बढ़ने का मतलब है आयन का प्रोडक्शन, SOLUBILITY कम होने का मतलब है सॉल्ट का बनना, इधर बैकवर्ड, है ना। तो ये कहानी थी कॉमन आयन की। इसी चीज को हम न्यूमेरिकली भी समझेंगे, ये तो थ्योरेटिकल से समझाया मैंने ली चैटलियर प्रिंसिपल, इसी चीज को हम न्यूमेरिकली भी समझेंगे। पहले आप इसको नोट कर लो।
चलो आगे बढ़ रहा हूं। अब देखो जरा, मैं एक न्यूमेरिकल करा रहा हूं, इसी टाइप के एग्जाम में आते हैं और इससे आपको क्लियर समझ में आ जाएगा कि SOLUBILITY डिक्रीज क्यों, न्यूमेरिकल वैल्यू कंपेयर तो करा ही लोगे ना। चलो स्टार्ट करते हैं। Find SOLUBILITY of AgCl in water. सबसे पहले वाटर में, मतलब कोई और सॉल्ट नहीं है, कोई कॉमन आयन नहीं है, सिर्फ पानी है। तो पहला केस बता रहा हूं मैं आपको, केस नंबर वन बता रहा हूं, पानी में अगर बात करें, ठीक है। तो पानी में अगर बात करेंगे तो AgCl को जब ब्रेक करेंगे तो क्या बनाएगा, Ag प्लस बनाएगा और Cl माइनस बनाएगा, यही बनाएगा, ठीक है। और इसका Ksp क्या दिया हुआ है, 10 की पावर माइनस टेन दिया हुआ है, सही ना, 10 की पावर माइनस टेन दिया हुआ है। अब अगर मैं बोलता हूं कि लेट से इसकी SOLUBILITY S है, तो स्टार्टिंग में तो ये जीरो जीरो लिखते हो, और, और, और एट इक्विलिब्रियम हम ऐसा बोलते हैं कि ये डिस्कार्ड, ये कितना बनेगा S और ये कितना बनेगा S, ऐसे लिखोगे। तो Ksp क्या आ गया यहां से, Ksp आ गया S इंटू S, मतलब S स्क्वायर, ठीक है। अगर ये आ गया आपका Ksp तो S क्या आ गया, अंडर रूट Ksp, मतलब 10 की पावर माइनस टेन का अंडर रूट, तो ये कितना आ गया 10 की पावर माइनस फाइव। तो SOLUBILITY S जो आ गई वो क्या आ गई, 10 की पावर माइनस फाइव आ गई, ठीक है। मोल पर लीटर बोल दो आप इसको, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, ये मेरा ए पार्ट हो गया, फर्स्ट वाला कर दिया। कब, जब कॉमन आयन नहीं था, सिर्फ पानी था, सिर्फ पानी था तो क्या आ रहा है, 10 की पावर माइनस फाइव आ रहा है। अब देखना जरा, आप फटाफट इसको नोट करो फिर आगे बढ़ रहे हैं ना। अब आप देखना जरा ध्यान से, अब मैं आगे बढ़ रहा हूं, पहला मैंने बता दिया, सेकंड वाले पे चल रहे हैं इस पर। अगर मैं बी पार्ट स्टार्ट करूं तो मेरे पास क्या क्या है देखना। AgCl को तोड़ोगे क्या बनाएगा, Ag प्लस और Cl माइनस, यही बनाएगा। NaCl को तोड़ोगे क्या बनाएगा, Na प्लस और Cl माइनस, ऐसे ही बनाएगा। ध्यान से देखना जरा। AgCl से अगर मैं SOLUBILITY बोलता हूं S है, ये जीरो जीरो, ये डिस्कार्ड कर दे तो ये S S, ऐसे लिखते हो आप, ऐसे लिखते हो ना। NaCl कितना है तुम्हारा, NaCl है पॉइंट वन मोलर, मतलब NaCl पॉइंट वन मोलर है तो Na प्लस भी तो पॉइंट वन मोलर होगा और Cl माइनस भी तो पॉइंट वन मोलर होगा, क्यों, स्ट्रांग है ना, तो पूरा टूट जाएगा, पूरा आयन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये पॉइंट वन पॉइंट वन बन गया। अब देखना जरा, यहां Cl नेगेटिव जो S था एक्चुअल में वो S नहीं है, NaCl से भी तो पॉइंट वन आ रहा है Cl माइनस, मतलब यहां S प्लस पॉइंट वन करेंगे। ध्यान से सुन लो जरा, Cl माइनस यहां से S बन रहा था, यहां से पॉइंट वन आया तो पॉइंट वन प्लस S आएगा ना, समझना बात को, पॉइंट वन प्लस एस आएगा, ठीक है ना। तो ये कहानी है। अब जरा बता दो केएसपी लिख के, एजीसीएल के लिए, इसके लिए केएसपी क्या आएगा, S into S plus point one, ये आएगा आपका, ठीक, S into S plus point one. अब जरा ध्यान से सुनना, यहां लगाते हैं हम एक अप्रोक्सीमेशन। क्या अप्रोक्सीमेशन लगाते हैं हम, ये बोलते हैं कि पहली बात, पानी में जो SOLUBILITY होती है, कॉमन आयन लगाते हो, ली चैटलियर प्रिंसिपल लगता है, प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ती है और रिएक्शन बैकवर्ड जाती है, जो हमने समझा था। देखो कॉमन आयन लगता है, प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ती है, बैकवर्ड रिएक्शन जाती है, तो SOLUBILITY कम होगी। अगर SOLUBILITY कम होगी, SOLUBILITY अगर कम होगी तो पॉइंट वन के रेस्पेक्ट में एस तो बहुत कम होना चाहिए। क्यों? अगर पानी में भी देखा जाए, पानी में तो पानी में SOLUBILITY टेन की पावर माइनस फाइव है, समझना, पानी में SOLUBILITY टेन की पावर माइनस फाइव है, कॉमन आयन आया तो SOLUBILITY तो और कम हो जाएगी ना, टेन की पावर माइनस फाइव से तो और कम हो जाएगी। मतलब पॉइंट वन के रेस्पेक्ट में इस वाले एस को नेग्लेक्ट कर दिया जाएगा, और जैसे ही इसको नेग्लेक्ट कर दिया जाएगा तो अब ये मत लिखना, इसको, इसको क्या लिखोगे आप, इसको ये ना लिख के क्या लिखोगे बोलो, इसको तो नेग्लेक्ट कर दिया मतलब एस इंटू पॉइंट वन लिख दोगे बस, ये नेग्लेक्ट कर दोगे। मतलब देखो कैसे करोगे, जो सॉल्ट दिया है आपको जिसके लिए केएसपी दिया हुआ है उसको लिखो, और कॉमन आयन से उसको लिखो, जो भी कॉमन आयन है उसका कॉन्सेंट्रेशन ऐड करके एस को नेग्लेक्ट कर दो, जो भी कॉमन आयन है उसका कॉन्सेंट्रेशन ऐड करके एस को उड़ा देना, बस खत्म। तो यहां से केएसपी से एस निकाल लो जरा, एस क्या आएगा, एस आएगा KSP by point one. KSP कितना था, टेन की power minus ten divided by point one, मतलब टेन की पावर माइनस नाइन। इस SOLUBILITY को मैं, इस SOLUBILITY को मैं एस टू बोल देता हूं ताकि सभी में कंपैरिजन हो जाए। एस टू कितना है, टेन की पावर माइनस नाइन। एस वन बोल देता हूं मैं पिछली वाली को, इस एस को एस वन बोल रहा हूं, तो एस वन टेन की पावर माइनस फाइव। अब जरा कंपेयर कराना, एस वन था टेन की पावर माइनस फाइव पानी में, और जब हम एनएसीएल में ले आए इसको तो एस टू क्या आ गया, टेन की पावर माइनस नाइन, तो डिक्रीज हो गया ना। पहले था टेन की पावर माइनस पांच, अब हो गया टेन की पावर माइनस नौ। पता है ना कौन सा बड़ा कौन सा छोटा है, इतना तो आता है ना मैथ्स। टेन की पावर माइनस फाइव बड़ा है, टेन की पावर माइनस नाइन छोटा है, ठीक है। चलो भाई, तो SOLUBILITY डिक्रीज हो गई है, मैथमेटिकली भी हमें समझ में आ गया। अब यही हम इन क्वेश्चन में भी करेंगे, फटाफट से पॉज करके नोट करो, और चाहो तो आप पॉज करके ट्राई कर लो, इनको आंसर मैच करा लेना। चलें आगे, देखो फिर अब बढ़ते हैं हम आगे, इसी में ही हम अब अगले पे चलेंगे।
चलो देखना जरा ध्यान से, कौन सा पार्ट है ये, सी वाला है, है ना, सी वाला, ये point one जी, point zero one molar silver nitrate वाला लेना। चलो ठीक, तो ये तो मुझे लिखना ही था, तो ये तो ऑलरेडी लिखा ही हुआ है। अब मैं क्या लिखूंगा यहां, सिल्वर नाइट्रेट लिखूंगा AgNO3। तो AgNO3 तोड़ लो जरा, क्या होगा, Ag प्लस और NO3 माइनस, ऐसे लिखूंगा मैं। ठीक, कितना है, पॉइंट जीरो वन है, तो यहां करूंगा पॉइंट जीरो वन मोलर, तो मुझे उतना ही सिल्वर प्लस मिलेगा और उतना ही नाइट्रेट आयन मिलेगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है ये। आप क्या करते हो, जो कॉमन आयन है उसको ऐड करो, जैसे यहां एस जीरो जीरो लिखा था, ठीक है, ये डिस्कार्ड, ये एस और ये एस। अब कौन सा आयन कॉमन है, अब Cl माइनस कॉमन नहीं है, अब Ag प्लस कॉमन है, और Ag प्लस कॉमन है तो Ag प्लस ऐड कर दो किसमें, इसमें, तो S प्लस कितना, पॉइंट जीरो वन, और जैसे ही आपने ये ऐड किया तो ये वाले S को उड़ा दो, पॉइंट जीरो वन के रेस्पेक्ट में S बहुत कम होगा। तो अब मैं लिख रहा हूं क्या, KSP, तो KSP क्या आएगा, पॉइंट जीरो वन, ठीक है, इंटू S, यही लिखूंगा। सपोज अगर कभी यहां कॉफिशिएंट होता तो वो कॉफिशिएंट यहां चढ़ाते, वो ध्यान रखना है ना, अभी तो वन वन है तो ऐसे लिख दिया। तो यहां से एस क्या आ गया, KSP कितना है, टेन की पावर माइनस टेन डिवाइडेड बाय, इसको लिख दूं टेन की पावर माइनस टू, तो ये आ गया टेन की पावर माइनस एट। मतलब इसको मैं बोल रहा हूं एस थ्री, इसको एस थ्री बोल रहा हूं, तो कितना है टेन की पावर माइनस एट। तो जरा आप ध्यान से देखो, कंपेयर करा लो इसको वाटर के साथ, देखो जरा वाटर में कितनी थी, टेन की power minus five, S one ten की पावर माइनस फाइव, अब कितनी हो गई टेन की पावर माइनस एट। तो डिक्रीज हुई कि इंक्रीज हुई, डिक्रीज ही होगी ना, कॉमन आयन से डिक्रीज होती है तो डिक्रीज ही होगी, मैथमेटिकली भी दिख रहा है आपको, है ना। इस तरीके से करना है। फटाफट से एक लास्ट और करते हैं, पहले इसको नोट कर लो, यही आया होगा आप लोगों का आंसर अगर ट्राई किया होगा तो। अगला वाला भी ट्राई करो और चेक करना फिर, है ना। चलो आगे बढ़ रहा हूं मैं, इसी का ही एक लास्ट पार्ट और कर लेते हैं। चलो भाई डी पे चलें, डी पे चलते हैं ना। Point one molar C A C L two दिया है, point one molar C A C L two. चलो ध्यान से देखना, मैं सी ए सी एल टू को ब्रेक कर रहा हूं, कैसे टूटेगा, सी ए टू प्लस में और टू टाइम्स सी एल नेगेटिव, ऐसे टूटेगा। अब बताओ जरा सी ए सी एल टू कितना, पॉइंट वन है, अब ये पॉइंट वन मोलर है तो सी ए टू प्लस भी पॉइंट वन मोलर, और ये कितना हो जाएगा टू इंटू पॉइंट वन, क्योंकि दो दे रखे ना यहां, मतलब ओवरऑल कितना हो गया point two molar, two into point one मतलब पॉइंट टू मोलर। अब देखो जरा पॉइंट टू ऐड कर दो, कॉमन आयन कौन सा है, अब सीएल माइनस कॉमन आयन हो गया तुम्हारा, है ना, तो S plus point two add करो और इस S को उड़ा दो, ये नेग्लेक्ट हो गया, खत्म हो गया भाई ये। क्यों पॉइंट टू ऐड किया तो S उड़ा देना, और उड़ा देने का मतलब ये है कि K S P is equal to S into point two, तो यहां से S क्या आ गया K S P by point two, दस की पावर माइनस दस बाय पॉइंट टू, और पॉइंट टू कितना होगा दस बाई दो मतलब पांच, तो पांच इंटू टेन की पावर माइनस टेन। और ये मैं क्या लिखूंगा यहां पर एस फोर लिख देता हूं इसको, क्या लिख देता हूं बेटा एस फोर, कितना फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टेन। अब देखो जरा कंपेयर करा लो एस फोर किससे, एस वन से। एस वन मतलब पानी में था, टेन की power minus five, five into ten की पावर माइनस टेन, कम हो गया ना। अगर मुझे इन चारों में solubility S one, S two, S three, S four दे रखी होती तो भी आप कंपेयर करा लेते, कैसे चेक करके, एस वन इतना है, एस टू इतना है, एस थ्री इतना है, एस फोर इतना है, और आप इनका सबका ऑर्डर लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन होते हैं, समझ गए कहानी कॉमन आयन की। तो देखो सबसे पहला टॉपिक SOLUBILITY आपको समझ में आनी चाहिए क्या होता है, और सिंपल केएसपी और एस का रिलेशन। दूसरा टॉपिक होता है कॉमन आयन इफेक्ट, तो कॉमन आयन इफेक्ट मैंने बता दिया, एग्जाम में इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ठीक। तीसरा जो पार्ट होता है वो होता है प्रेसिपिटेशन की कंडीशन। बस ये तीन टॉपिक jee मेन और नीट के लिए हैं, इसके अलावा सारे टॉपिक jee एडवांस तक के लिए आपको करने हैं, ठीक है। चलो अपन आगे बढ़ते हैं, अगले टॉपिक पे चलते हैं। चलो SOLUBILITY इन बफर सॉल्यूशन भी सीख लेते हैं अपन, है ना। फिर मैं आपको थोड़ी देर बाद कंडीशन ऑफ पीपीटी बताऊंगा। चलो आगे बढ़े। अगर मैं SOLUBILITY इन बफर सॉल्यूशन की बात करूं तो किस टाइप से आपको दिया जाता है, आपको ऐसा बोलते हैं, एक सॉल्ट है उसको बफर सॉल्यूशन जिसकी पीएच सपोज आठ है या नौ या दस है उसमें डाला गया, तो बताओ SOLUBILITY क्या होगी। इस टाइप के सवाल होते हैं, तो मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाता हूं क्या है SOLUBILITY इन बफर सॉल्यूशन। मैं ऐसा बोल रहा हूं कि सॉल्ट मैं ले लेता हूं MgOH होल ट्वाइस, मतलब मैं एक तरीके से क्या ले रहा हूं, बेस ही ले लिया मैंने, बेस भी ले सकते हो आप, है ना, SOLUBILITY वाले टॉपिक में सॉल्ट के अलावा बेस भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। MgOH whole twice is dissolved in buffer solution Buffer solution of given pH, ठीक है, इस वाले टॉपिक से आप समझ जाओगे। कोई बफर सॉल्यूशन इसकी पीएच गिवन है और MgOH होल ट्वाइस को डाला, तो सबसे पहले मुझे एक बात बताओ, MgOH होल ट्वाइस को तोड़ लो। कैसे तोड़ोगे? MgOH होल ट्वाइस टूटेगा, MgOH होल ट्वाइस टूटेगा Mg2 plus plus two times OH minus. हाँ, इसका कुछ केएसपी आपको जरूर गिवन होगा, जरूर दिया जाएगा, है ना, केएसपी कुछ गिवन होगा। चलो भाई ठीक है। अब आपने जैसे ही MgOH होल ट्वाइस को डाला किसमें, इस सॉल्यूशन में, मतलब जिसकी पीएच गिवन है, तो एक बार बताओ पीएच अगर गिवन है तो आप वहां से पीओएच निकाल सकते हो, और पीओएच निकाल लिया तो OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन निकाल सकते हो। मतलब सॉल्यूशन में पहले से भी कुछ OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन होगी ना, सॉल्यूशन में पहले से कुछ OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन होगी, और यहां से भी OH माइनस आ रही है, तो OH माइनस दोनों ऐड करनी पड़ेंगी जब एक्सप्रेशन लिखोगे तो। देखो अगर मैं इसका एक्सप्रेशन लिखूंगा तो क्या S जीरो जीरो, ये डिस्कार्ड कर दो, ये S और ये क्या आएगा, टू एस आएगा। लेकिन सिर्फ टू एस ही नहीं होगा, OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन सिर्फ टू एस नहीं होगी, SOLUBILITY सिर्फ टू एस नहीं होगी। क्यों? क्योंकि पीएच आपको सॉल्यूशन पहले से दे रखा है ना, जिसमें कुछ पीएच है भाई, एसिडिक या बेसिक सॉल्यूशन कुछ तो दे रखा होगा ना। तो पीएच जो दे रखा है आपको, सपोज आपको पीएच गिवन है, तो पीएच अगर गिवन है तो आप यहां से पीओएच निकाल सकते हो। अगर पीएच मुझे गिवन है तो यहां से पीओएच कैसे निकालोगे, 14 माइनस पीएच से निकालोगे, और अगर तुम्हारा पीओएच आ गया तो OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन निकाल लोगे। ये फाइंड कर लो, तरीका बता रहा हूं मैं आपको, मैं एक एग्जांपल भी करके बताऊंगा आपको, है ना। तो पीएच गिवन है तो पीओएच निकालो, OH माइनस निकालो, और ये जो OH माइनस आया इस OH माइनस को यहां पर ऐड करो, इस OH माइनस को यहां पर ऐड करो, ठीक। और जैसे ही आपने ऐड किया इसको तो हम कंपेयर करा लेंगे कि OH माइनस क्या है ज्यादा, यूजुअली OH माइनस ज्यादा होता है, तो हम 2S को नेग्लेक्ट करके एक्सप्रेशन लिख देंगे। किस तरीके से, अगर मैं अप्रोक्सीमेशन लेके चलूं, ये OH माइनस मैंने यहां पर ऐड कर दिया, जैसे ही मैंने इसको ऐड कर दिया तो इसको उड़ा दिया, क्योंकि ये ज्यादा होता है इसके रेस्पेक्ट में, और जैसे ही ये उड़ा दिया तो क्या आएगा, ये आएगा S, ठीक है, इंटू OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन का होल स्क्वायर। अब ध्यान से देखो, कोएफिशिएंट 2 आ गया ना, तो S इंटू OH माइनस का whole square is equal to KSP। और ये OH माइनस कहां से आया, ये आया तुम्हारा पीओएच से, और पीओएच कहां से आया, पीएच से। तो यहां से तुम्हें केएसपी गिवन था, SOLUBILITY तुम निकाल सकते हो क्या, केएसपी अपॉन OH माइनस का होल स्क्वायर। ये प्रोसेस है, इसी प्रोसेस को हम फॉलो करके आगे बढ़ेंगे, समझ गए। तो आप ये प्रोसेस नोट कर लो, फिर मैं आपको न्यूमेरिकल करके बताऊंगा तो क्लियर समझ में आएगा आपको बफर सॉल्यूशन वाला टॉपिक। नोट कर लो। चलो आगे बढ़ते हैं।
ये है सवाल, इससे आप समझ जाओगे clear. The solubility of PbOH whole twice in water is this, water में ये है, find its solubility in buffer solution of pH 12, ऐसा सवाल होता है, ठीक। तो ध्यान से देखना जरा। अच्छा, SOLUBILITY आपको पानी में क्यों दे रखी, क्योंकि केएसपी नहीं दिया उन्होंने, तो आप केएसपी निकालोगे, क्योंकि केएसपी चेंज नहीं होता, आप कहीं भी डालो सॉल्ट को केएसपी चेंज नहीं होता है ना, वो सिर्फ टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है। क्यों, वो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है ना यार, और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है। तो मैं क्या करूंगा, इसका एक काम पहले हमें करना पड़ेगा, क्या एक काम पहले ऐसा करना पड़ेगा कि अलग से केएसपी निकालना पड़ेगा, क्योंकि गिवन नहीं है आपको, तो मैं अलग से केएसपी निकाल लेता हूं। क्या आएगा देखो जरा ध्यान से, मुझे PbOH whole twice को ब्रेक करके बताना जरा। इसको जब आप ब्रेक करोगे तो Pb2 plus बनेगा और 2 टाइम्स OH माइनस बनेगा। इसका केएसपी मुझे निकालना है, दिया नहीं था लेकिन SOLUBILITY दी थी, तो मैंने बताया था केएसपी और एस का रिलेशन। सबसे पहला टॉपिक, ये एस मान लो जीरो जीरो, ये डिस्कार्ड, ये एस और ये क्या आएगा टू एस आएगा, बड़ा आसान है, है ना। तो केएसपी यहां से लिख लो जरा, क्या आएगा, एस इंटू टू एस का होल स्क्वायर, मतलब फोर एस क्यूब आ जाएगा। तो केएसपी कितना आ गया, फोर एस क्यूब, और एस गिवन है चार इंटू टेन की पावर माइनस फिफ्टीन, तो चार इंटू एस भी है इतना, चार इंटू टेन की पावर माइनस फिफ्टीन का होल क्यूब। चार का क्यूब हो गया आपका sixty four, sixty four into four कितना हो गया, टू फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, टू फिफ्टी सिक्स हो गया भैया। इंटू टेन की पावर माइनस फिफ्टीन का क्यूब कितना हो गया, फोर्टी फाइव, सही है ना, सिक्सटी फोर इंटू फोर सही है, हाँ सही है, ठीक। तो ये आया तुम्हारा केएसपी। अब इसी को हम यूज करेंगे, कहां पे यूज करेंगे ध्यान से देखिएगा, इसी को हम यूज करेंगे कहां पर, यहां पर देखना जरा ध्यान से, PbOH whole twice. अब दोबारा लिख रहा हूं मैं, क्यों, ये तो मुझे केएसपी निकालने के लिए लिखना था, है ना, तो मैं दोबारा लिख रहा हूं क्या, Pb2 plus plus two times OH minus, ऐसा लिखूंगा, ध्यान से देखते जाना। अब इसका केएसपी मुझे पता है कितना है, अरे ये 256 इंटू टेन के बाद माइनस फोर्टी, इसको अच्छे से लिख लें क्या, 2.56, ऐसा अच्छा लगता थोड़ा, इंटू टेन की पावर माइनस फोर्टी थ्री, सही है ना, पॉइंट ऐसे लिखा करो अच्छा लगता है, two point five six into ten की पावर माइनस फोर्टी थ्री पॉइंट माइनस फोर्टी, हाँ ठीक है, ऐसे लिख लो। तो केएसपी मुझे पता चल गया कितना, 2.56 इंटू टेन की पावर माइनस फोर्टी थ्री, दिख रहा है, हम्म, माइनस फोर्टी थ्री। चलो भाई आगे बढ़ते हैं।
अब मुझे बताना जरा मैं क्या लिखूंगा, यहां लिखूंगा S, यहां जीरो, यहां जीरो, ये डिस्कार्ड, ये S और ये टू एस। अब ये कहानी तो पानी की चल रही थी, ये कहानी चल रही है किसकी, बफर सॉल्यूशन की। क्या पीएच ट्वेल्व दिया, मुझे एक बार बताना, अगर बफर सॉल्यूशन का पीएच ट्वेल्व है तो पीओएच बता सकते हो, फोर्टीन माइनस पीएच मतलब दो, और अगर पीओएच दो है तो OH माइनस कितना आएगा, एंटीलॉग क्या आएगा, टेन की पावर माइनस टू। सीधा चेक कर लो आप, इसका पीएच दो आता है, ठीक है भाई। तो मैं क्या करूंगा, यहां टेन की पावर माइनस टू को ऐड करूंगा और इसको कर दूंगा नेग्लेक्ट, क्योंकि इसके रेस्पेक्ट में ये बहुत कम होता है। देखो केएसपी कितना था, माइनस फोर्टी, देखो यहीं देख लो SOLUBILITY पानी में कितनी थी, माइनस फिफ्टीन, तो यहां तो और कम हो जाएगी ना, तो इसको नेग्लेक्ट कर दो। मतलब अब क्या आएगा आपका केएसपी, अब केएसपी लिखोगे S into S into ten की पावर माइनस टू का होल स्क्वायर, कोफिशिएंट दो लगाए ना, बस आ गया आंसर। देखो two point five six into ten की power minus forty three is equal to S into ten की पावर माइनस फोर, माइनस फोर को नीचे लाओ, नीचे से ऊपर ले जाओ, प्लस फोर और minus forty three, minus thirty nine आ जाएगा। तो एस आ गया आपका two point five six into ten की पावर माइनस थर्टी नाइन। सही है, चेक कर लेना जरा, सही है ना मैंने। तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, तरीका देख लो किस तरीके से आपको अटेम्प्ट करना है। नीट में और jee मेन में आने के चांसेस बहुत ही कम है, लेकिन एक बार आप चाहो तो देख सकते हो कि इस तरीके से फॉलो होता है ट्रेंड, है ना। फटाफट से पॉज करके नोट करेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। समझ में आ रहा है ना आपको? देखो SOLUBILITY वाला टॉपिक इतना आसान होता है कि बस एक प्रोसेस होती है, उसको समझना है आपको। अगर वो प्रोसेस आप समझ गए तो सारे क्वेश्चन आपसे बनने लगेंगे, है ना। फटाफट से नोट करेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं अपन। हाँ, अब आता ही है बात साइमल्टेनियस SOLUBILITY की। साइमल्टेनियस SOLUBILITY का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है, आप थोड़ा थोड़ा कॉमन आयन इफेक्ट से इसको कनेक्ट कर सकते हो। किससे कनेक्ट कर सकते हो बेटा? कॉमन आयन इफेक्ट से। मैं आपको बताता हूं कैसे करना है।
देखना जरा ध्यान से, आप इसको कॉमन आयन इफेक्ट से कनेक्ट कर सकते हो। कैसे? मेरे पास दो सॉल्ट दे रखे हैं, ध्यान सुनना, मेरे पास दो सॉल्ट दे रखे हैं और दोनों ही स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट है, ठीक है। तो two sparingly soluble salt with one common ion, ये होता है साइमल्टेनियस SOLUBILITY, है ना। तो मैं यहां पर आपको लिख भी देता हूं तो आपको क्लियर दिख जाएगा। क्या लिख रहा हूं मैं साइमल्टेनियस SOLUBILITY में? टू स्पेरिंगली, jee मेन और नीट में बहुत ही कम इंपॉर्टेंट है, very very less important topic है ना। Two sparingly soluble salt, two sparingly soluble salt with one common ion, one common ion. दो स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट होंगे एक कॉमन आयन के साथ। जैसे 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 ध्यान से देखेंगे, मुझे दिया है AgCl और एक दिया है Ag, एक दिया है AgBr, ठीक है। दो सॉल्ट दे रखे हैं, ये भी स्पेरिंगली सॉल्युबल है और ये भी स्पेरिंगली सॉल्युबल, मतलब दोनों का आपको केएसपी दिया जाएगा भैया। कॉमन आयन में क्या होता था, एक होता था स्पेरिंगली सॉल्युबल और दूसरा स्ट्रांग होता था। यहां क्या है, दोनों ही स्पेरिंगली सॉल्युबल है, ठीक है। तो अगर मैं इसको तोड़ूंगा तो कैसा दिखेगा, Ag प्लस और Cl माइनस, और ये एक ही सॉल्यूशन में है, अलग अलग मत मानना, ये एक ही सॉल्यूशन में दो सॉल्ट डले हुए हैं, ठीक है, एक ही सॉल्यूशन में दोनों सॉल्ट हैं। इसका कुछ केएसपी होगा, इसका KSP वन लिख रहा हूं और इसका लिख रहा हूं KSP टू लिख रहा हूं, ठीक है। अब मैं इसकी SOLUBILITY को कुछ मान लेता हूं, सपोज x, मैंने इसका x मान लिया तो ये क्या आएगा, जीरो जीरो। ये डिस्कार्ड करोगे, ये x और ये x आएगी SOLUBILITY। इसकी SOLUBILITY को y मान लिया, ये जीरो जीरो, ये डिस्कार्ड करोगे, ये y आएगी, ये y आएगी। लेकिन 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 कॉमन आयन अगर है, कॉमन आयन अगर है तो कॉन्सेंट्रेशन या SOLUBILITY आपकी सिर्फ x नहीं होगी। क्यों? Ag प्लस एक्स तो यहां से आ रहा है, यहां से भैया y भी तो आ रहा है, तो ना तो x होगी ना y होगी, क्या होगी, दोनों जगह से जितना आ रहा है उतनी ऐड होगी। मतलब x में क्या ऐड करोगे y, और y में क्या ऐड करोगे x। समझ गए ये बात? ये समझ गए तो कहानी समझ में आ गई। तो ये ऐड होगा यहां पर, है ना। थोड़ा अच्छे से ऐड कर देता हूं तो ऐड जैसा दिखे भी आपको कि ऐड किया है। इसमें क्या ऐड कर दिया y, और इसमें क्या ऐड कर दिया x। तो नेट Ag प्लस की SOLUBILITY x प्लस वाई होगी, ना कि x होगी, ठीक है। अब देखो जरा आप एक्सप्रेशन कैसे लिखना है।
यहां लिख रहा हूं मैं के एस पी वन, क्या x into x plus y, ये आएगा। और यहां क्या लिख रहा हूं के एस पी टू, ये के एस पी गिवन होंगे ना, x plus y into y, ठीक है, ये आएगा। अब देखो जरा सॉल्व कैसे करना है, आगे कैसे बढ़ोगे, इन दोनों को डिवाइड कर दिया करो, K S P one upon K S P two, दोनों को डिवाइड किया। के एस पी वन कितना है, x into x plus y, और के एस पी टू कितना है, x plus y into y, मतलब y into x plus y लिख सकता हूं ना, ऐसा लिख सकता हूं, क्या दिक्कत है। अब देखो जरा ये उड़ गया, x प्लस वाई से x प्लस वाई कट गया, मतलब रिलेशन आपका आ जाएगा ये क्या, K S P one upon K S P two. तो यहां से इस इक्वेशन को सॉल्व करो, x की वैल्यू y के टर्म में आ जाएगी, ठीक है, x की वैल्यू y के टर्म में आ जाएगी, या तो इक्वेशन नंबर वन या इक्वेशन नंबर टू, दोनों में किसी में भी पुट कर दो, आप x और y निकाल पाओगे, ठीक है। कैसे करना है मैं आपको बताऊंगा, पहले आप ये नोट कर लो, ठीक है। ये प्रोसेस फॉलो करनी है, मैं एक न्यूमेरिकल करके भी आपको दिखाऊंगा, समझ गए कहानी क्या। पहले आप बेसिक समझो, बेसिक चीजें समझनी जरूरी है। क्या, what is the difference between common ion and simultaneous solubility. Common ion में एक सॉल्ट स्पेरिंगली सॉल्युबल और एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट या स्ट्रॉन्ग सॉल्ट होता है और आयन कॉमन होता है। यहां दोनों ही स्पेरिंगली सॉल्युबल है, तो कैसे करना है ये प्रोसेस है उसकी, ठीक है। चलो फटाफट से नोट करो, आगे बढ़े। अब देखो जरा, इससे आप समझ में आ जाएगा आपको क्लियर, एग्जाम्पल से क्लियर समझ में आ जाता है। देखना क्या कहानी कहना चाह रहे हैं, दो सॉल्ट हैं, एक है AgSCN और एक AgBr, तोड़ लो, AgSCN को तोड़ो, कैसे टूटेगा बेटा, Ag प्लस और SCN माइनस, ऐसे टूटेगा, और इसका कुछ KSP वन मान लेते हैं जो कि गिवन है आपको, बहुत बढ़िया। इसी तरीके से सेकंड वाला दे तोड़ लो, AgBr तोड़ोगे, कैसे टूटेगा, Ag प्लस और क्या बनाएगा बेटा, Br माइनस, और इसका कुछ KSP दिया होगा तो KSP2 लिख लेते हैं, गिवन है भैया KSP तो। चलो इसकी SOLUBILITY को मान लेते हैं X zero zero, discard X और X, इसकी SOLUBILITY Y zero zero, ऐसा Y और Y, क्लियर। अब क्या करना है, Ag प्लस कॉमन है तो X में ऐड करोगे Y और Y में ऐड करोगे X, यही आएगा। अब देखना जरा, तो मैं लिख रहा हूं KSP1, कितना, x plus y into x. देखो पूरी की पूरी कहानी वैसी चल रही है। यहां लिखूंगा के एस पी टू, क्या, x plus y into y, सही है। इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर वन, वन बाई टू कर लो, तो वन डिवाइडेड बाई टू करोगे तो K S P one upon K S P two is equal to x divided by y. क्यों, x प्लस वाई तो आपका कट जाएगा, है ना, x प्लस वाई कट गया, ये आ गया। बस अब यहां वैल्यू पुट कर दो। क्या वैल्यू पुट करनी है, देखो के एस पी वन कितना है, वन किसको माना था आपने, ए जी एस सी एन, तो इसको वन लिख दो, इसको टू लिख दो। टेन की पावर माइनस ट्वेल्व, टेन की power minus twelve upon, upon five into ten की power minus thirteen is equal to x upon y. ये सॉल्व करो जरा, टेन की power minus twelve upon five into ten की पावर माइनस थर्टीन। एक काम करते हैं, इसको ऊपर ले जाते हैं तो ये दस बन जाएगा, क्यों, ऊपर माइनस ट्वेल्व है, नीचे से माइनस थर्टीन ऊपर जाएगा, plus thirteen, thirteen minus twelve one होता है, टेन बाई फाइव दो आ जाएगा ये, तो two is equal to x upon y. मतलब मैं यहां से बोल सकता हूं कि x इज इक्वल टू क्या आया, टू वाई आया। अब x is equal to two y किसी एक इक्वेशन में पुट कर दो, x is equal to two y, चलो सेकंड में पुट कर देते हैं, ठीक है। तो यहां से के एस पी टू कितना था आपका, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थर्टीन था, और x is equal to two y यहां पुट कर रहा हूं, तो two y plus y into y, y सब सही ना। तो ये कितना हो गया, ये हो गया तुम्हारा थ्री वाई स्क्वायर, ठीक है, और फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थर्टीन। एक काम करते हैं, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थर्टीन को फिफ्टी इंटू टेन की पावर माइनस फोर्टीन भी तो लिख सकते हैं, क्या जा रहा अपना, ये तो लिख सकते हो ना। अब fifty by three near about sixteen आ जाएगा, मैंने इसलिए लिखा ताकि ये अच्छा सा अंडर रूट बन जाएगा। सिक्सटीन पॉइंट थ्री आएगा, मैं सिक्सटीन लिख रहा हूं, अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन कर सकते हो। ये क्या आया, वाई स्क्वायर, तो y क्या आ जाएगा आपका, अंडर रूट ले लो तो फोर इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, ठीक है। अगर y तुम्हारा फोर इंटू टेन की पावर माइनस सेवन आया, इसका मतलब y क्या है, SOLUBILITY ऑफ AgBr। तो SOLUBILITY ऑफ AgBr आपका आंसर आ गया, आ गया, आ गया क्या, SOLUBILITY ऑफ AgBr कितनी आ गई आपकी, फोर इंटू टेन की पावर माइनस सेवन। अब मुझे निकालना है SOLUBILITY ऑफ AgSCN, ये क्या है आपका x, x निकाल लेते हैं। अगर y इतना है और x is equal to two y है तो x कितना आ गया, x is equal to क्या था, टू वाई था, मतलब टू इंटू फोर इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, मतलब एट इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, मतलब एट इंटू टेन की power minus seven is the final answer. तो ये आपके आंसर फाइनल है।
प्रोसेस समझ गए क्या लगाया, तरीका देख लो, बड़ा सिंपल सा है, देखने में डरावना लगेगा लेकिन बड़ा सिंपल है। क्या, दो स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट थे, इसकी SOLUBILITY x, इसकी y मान ली, इसका इक्विलिब्रियम लिखा, इसका इक्विलिब्रियम लिखा, दोनों में कॉमन आयन था तो दोनों की कॉन्सेंट्रेशन ऐड कर दी। ये x ये y था तो यहां मैंने x ऐड किया, यहां मैंने y ऐड किया, दो इक्वेशन लिख ली। कैसे, KSP1 लिखा, KSP2 लिखा, दोनों को डिवाइड करा, x और y का रिलेशन आया। अब x और y का जो रिलेशन आया उसको चाहो तो आप यहां पुट कर लो या यहां कर लो, मैंने यहां कर दिया, इससे y निकला और x is equal to two y, तो x निकला सीधा सा, और y था इसकी SOLUBILITY, x थी इसकी SOLUBILITY, सिंपल सा। ठीक है, फटाफट से पॉज करके नोट कर लेना इसे जल्दी से। समझ गए कहानी, ये कहानी है भाई। अब बढ़ेंगे आगे आगे। अब आया condition of PTT, condition of PPT, precipitation. ये jee मेन और नीट के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। तीन ही टॉपिक आपके इंपॉर्टेंट है। पहला सिंपल SOLUBILITY का रिलेशन केएसपी और एस वाला, एक्स की पावर एक्स वाई की पावर वाई वाला, दूसरा आपका कॉमन आयन इफेक्ट वाला, और तीसरा ये, ठीक है। कंडीशन ऑफ पीपीटी देखना जरा क्या है। देखो प्रेसिपिटेशन की कंडीशन पढ़ने के लिए आपको पहले आयनिक प्रोडक्ट ऑफ सॉल्ट देखना पड़ेगा, केआईपी, ठीक है। तो ध्यान से देखो जरा, पहले मैं आपको क्या बता रहा हूं, ionic product of salt, salt का आयनिक प्रोडक्ट हम देख रहे हैं, जिसको मैं क्या बोलता हूं, केआईपी, केआईपी, ठीक है। केआईपी कुछ मिलता जुलता है, जैसे बहुत सिंपल है, जैसे यहां जो केएसपी है ना, यहां का chemical equilibrium का तुम्हारा केसी, यहां का जो केआईपी है ना chemical equilibrium का क्यूसी, सिमिलर वैसे ही है कुछ, है ना। तो केआईपी की अगर मैं बात करूं तो केआईपी की बेसिक डेफिनेशन ये है कि नाम से ही क्लियर है ना, आयनिक प्रोडक्ट ऑफ सॉल्ट, मतलब the product of concentration of cations and anions, ठीक है, या आयंस ही लिख लो यार, क्या कैटायन एनायन लिख रहे हो, the product of concentration of ions. तो आयंस की कॉन्सेंट्रेशन के प्रोडक्ट को हम आयनिक प्रोडक्ट बोलते हैं। कैसे लिखते हैं ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से आप समझने की जरूरत है। देखो ए एक्स बी वाई अगर कोई सॉल्ट है, इसको कैसे ब्रेक करते हो, X A Y plus plus Y B X minus. अब इसके लिए मुझे केएसपी नहीं केआईपी लिखना है। केएसपी लिखना होता तो हम एस जीरो जीरो ऐसे लिखते थे, फिर डिस्कार्ड है एक्स एस वाई एस ऐसे लिखते थे। अब सिर्फ केआईपी लिखना है तो नाम से के लिए product of concentration of ions, बस। तो केआईपी कैसे लिखोगे, केआईपी लिखोगे product of concentration of ion. क्या क्या आयन है, ए वाई प्लस, ठीक है, बस जो कॉफिशिएंट है वो पावर लगा देना, बस इतना काम कर देना। क्या कॉफिशिएंट क्या है, एक्स, तो पावर एक्स लगा दो। यहां क्या है, आयन क्या है, बी एक्स माइनस, तो इसकी पावर क्या लगा दोगे, वाई, खत्म, सिंपल। जैसे एक लिख के बताओ, अगर मैं आपसे बोलूं सी एफ टू, इसका के I P लिखो, तो सी एफ टू को तोड़ना, C A two plus plus two times F negative, इसका के I P लिखना है, ठीक है। तो कैसे लिखूंगा, K I P is equal to C A two plus की कॉन्सेंट्रेशन, इसकी पावर कितनी, वन, कॉफिशिएंट वन है ना, तो पावर वन, वन लिखो ना लिखो बात बराबर है। और मल्टीप्लाई करो क्या, एफ माइनस की कॉन्सेंट्रेशन, और इसका कॉफिशिएंट दो है तो पावर टू। इससे सिंपल क्या है, तो जो भी कॉन्सेंट्रेशन है वो लिखो और उसकी पावर लगा दो, ऐसे के I P लिखते हैं। अब के I P और के एस पी की हेल्प से हम सॉल्यूशन का नेचर बता सकते हैं और कंडीशन बता सकते हैं प्रेसिपिटेशन की। पहले आप ये लिख लो, के I P लिखना सीख गए ना, बड़ा आसान है, ऐसे लिखते हैं के I P. आयंस की कॉन्सेंट्रेशन के प्रोडक्ट को आयनिक प्रोडक्ट बोलते हैं, ठीक है, फटाफट से नोट करो। चलो आगे बढ़ते हैं, इसी में ही मैं आपको कंडीशन बता देता हूं पीपीटी की क्या है। अब देखो पीपीटी की कंडीशन क्या बनेगी आपकी, कंडीशन ऑफ प्रेसिपिटेशन, ध्यान से देखना जरा। मेरे पास एक्चुअल में तीन कंडीशन बनती हैं, देखो तीन कंडीशन बनती हैं। आपको केएसपी क्वेश्चन में गिवन होगा, ये आपको गिवन रहता है, ठीक है। आप केआईपी, आप केआईपी निकालते हो, ठीक है, आयंस के आपको कॉन्सेंट्रेशन दे रखी होती, मतलब ये आपको कैलकुलेट करना है। क्या प्रोसीजर है मैं उसके साथ पूरा समझा रहा हूं, है ना। ये गिवन रहता है और ये कैलकुलेट करोगे और कंपैरिजन कराओगे, तो क्या होगा, तीन केस बनेंगे। केस वन, तीन केस आपके बनेंगे, मैं यहां लिख रहा हूं केस वन। केस वन क्या बनेगा, अगर केएसपी और केआईपी बराबर हैं, अगर केएसपी और केआईपी बराबर हैं तो सॉल्यूशन सैचुरेटेड है। इसका मतलब क्या हुआ भैया, सैचुरेटेड सॉल्यूशन का मतलब जितना सॉल्ट आपने डाला था उतना डिसॉल्व हो गया। जैसे मान लो मैं आपको क्लास में पढ़ा रहा हूं, ठीक है, और आपकी सपोज सपोज क्लास आपकी डेढ़ घंटे की है, तो जितना मुझे पढ़ाना था डेढ़ घंटे का टाइम जितना था उतना मैंने पढ़ा दिया, ठीक, तो वो सैचुरेटेड सॉल्यूशन है। समझना बात को, अभी और एग्जांपल इसी से कनेक्ट करूंगा। तो जितना मुझे करना था, जितना पढ़ाना था और आपको जितना पढ़ना था आपने पढ़ लिया, तो KSP is equal to KIP, इसका मतलब क्या है, solution is saturated, saturated सॉल्यूशन, ठीक है। केस टू, अगर केएसपी बड़ा हुआ किससे, केआईपी से। ध्यान से देखना, SOLUBILITY प्रोडक्ट ज्यादा है, SOLUBILITY ज्यादा है किससे, केआईपी से, तो हम बोलते हैं unsaturated solution, unsaturated solution. Unsaturated का मतलब क्या है, more salt will be dissolve. लिख लो जरा यहां पर, more salt will be dissolved, मतलब आप और सॉल्ट डिसॉल्व कर सकते। सैचुरेटेड में ऐसा नहीं कर सकते, more salt can not be dissolve, मतलब आप यहां पर सॉल्ट को डिसॉल्व नहीं कर सकते, मतलब जितना आपने डाला उतना उसने डिसॉल्व कर लिया, यहां और कर सकते हो। मतलब कैसा है देखो, डेढ़ घंटे की क्लास है, हमने पढ़ाया डेढ़ घंटे, आपका भी काम खत्म, हमारा भी काम खत्म, लेकिन आपको मजा आने लगा या मैंने बोला कि नहीं और पढ़ेंगे, ठीक है, तो दोनों ही केसेस में अनसैचुरेटेड है। आप बोले सर और पढ़ाओ, मतलब डेढ़ घंटे से आगे भी चले गए, मतलब आप और पढ़ना चाहते हो, यानी कि हम और पढ़ाना चाहते हैं, मतलब अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन होगा, मतलब ज्यादा से ज्यादा सॉल्ट डिसॉल्व होगा, ठीक है। और तीसरी कंडीशन है जो कंडीशन हम पढ़ने आए थे यहां पर, केस थ्री, अगर केएसपी कम हुआ किससे, केआईपी से, मतलब SOLUBILITY प्रोडक्ट कम है, आयनिक प्रोडक्ट ज्यादा है। SOLUBILITY प्रोडक्ट कम है मतलब SOLUBILITY वाला काम कम हो रहा है, मतलब क्या होगा, प्रिसिपिटेशन अकर्स, पीपीटी होगा। मतलब डेढ़ घंटे नहीं पढ़ाया, जल्दी पढ़ा के निकल गए पचास मिनट में ही, है ना, वैसा, मतलब प्रिसिपिटेशन होगा यहां पर। अब ध्यान से सुनना जरा, कोई भी रिएक्शन अगर गिवन है आपको, सपोज, सपोज आपको रिएक्शन गिवन है A X B Y, X A Y plus plus Y B X minus, तो कहानी कुछ ऐसी है कि अगर रिएक्शन इक्विलिब्रियम पर है तो केएसपी केआईपी बराबर है, अपन ऐसा बोलते हैं। अगर रिएक्शन फॉरवर्ड जा रही है मतलब आयंस का प्रोडक्शन हो रहा है, आयंस का प्रोडक्शन हो रहा है मतलब SOLUBILITY बढ़ रही है, मतलब केएसपी बढ़ रहा है, मतलब अनसैचुरेटेड है। अगर प्रेसिपिटेशन होगा मतलब रिएक्शन बैकवर्ड जाएगी, क्यों, आयंस कंबाइन होकर सॉलिड बनाएंगे, मतलब बैकवर्ड जाएगी। तो इक्विलिब्रियम का मतलब एक तरीके से सैचुरेटेड समझ लो, फॉरवर्ड डायरेक्शन का मतलब आप ऐसा समझ लो कि आयंस बनना मतलब SOLUBILITY ज्यादा, केएसपी ज्यादा, मतलब अनसैचुरेटेड है। और बैकवर्ड जाने का मतलब यह है कि सॉल्ट बन रहा है बैकवर्ड में, आयंस कंबाइन होकर सॉल्ट बना रहे हैं, मतलब पीपीटी हो रहा है, ऐसा होता है। तो ये तीन कंडीशन है जिसमें से थर्ड वाली कंडीशन आपको एकदम बिल्कुल जो है ध्यान रखनी है।
Ksp is less than Kip तो प्रेसिपिटेशन होगा, ठीक है। अब इसी को ही हम अप्लाई करेंगे क्वेश्चंस में, फटाफट से इसको नोट करो। चलो अब देखना जरा क्या कहना है। यू आर गिवन 10 की पावर माइनस सिक्स मोलर NaCl ये दिया है, और 10 की power minus eight molar silver nitrate, ठीक। They are mixed in one is to one volume ratio, मतलब दोनों का इक्वल वॉल्यूम है एक तरीके से, वन इज टू वन लिखने का इक्वल वॉल्यूम ही लिख देते, इतना क्यों लिख दिया है ना, चलो ठीक है। Predict whether AgCl will be PPT और नॉट, केएसपी दिया है, बहुत बढ़िया। एजीसीएल के लिए आप मुझे केआईपी लिख के बता सकते हो, बताना जरा। अगर एजीसीएल को मैं ब्रेक करूंगा तो क्या बनाएगा, एजी प्लस बनाएगा और सीएल माइनस बनाएगा, ऐसे ही बनाएगा, ठीक है। इसका बेटा केआईपी बताना जरा, केआईपी, तो सर केआईपी तो हम लिख लेते हैं, कैसे लिख लेते हैं, एजी प्लस कॉन्सेंट्रेशन और इंटू सीएल माइनस कॉन्सेंट्रेशन, ऐसे लिखते हो। अब बताओ एजी प्लस कॉन्सेंट्रेशन कितनी है, 10 की पावर माइनस एट, क्यों, सिल्वर नाइट्रेट से एजी प्लस आएगा ना भाई, यहां से आपका एजी प्लस आएगा और यहां से आपका क्या आएगा, सीएल माइनस आएगा। तो एजी प्लस कॉन्सेंट्रेशन 10 की power minus eight divided by two होगी, ध्यान से सुनना, 10 की पावर माइनस एट, तो जैसे एक कंटेनर था AgNO3 था, एक कंटेनर था NaCl था, एक खाली कंटेनर में दोनों को मिलाया तो वॉल्यूम तो डबल हो गया ना, मतलब अब कॉन्सेंट्रेशन हाफ हो जाएगी। यही ये जो लिखा ना, ये ये इंपॉर्टेंट है भाई, one is to one volume ratio का मतलब क्या है, इक्वल वॉल्यूम। अगर आप इक्वल वॉल्यूम मिलाओगे तो कॉन्सेंट्रेशन तो हाफ होगी ना यार, क्या बात कर रहे हो। इंटू 10 की पावर माइनस सिक्स, इसकी कॉन्सेंट्रेशन अलग से कंटेनर में थी, लेकिन उसको तुमने इसके साथ मिला दिया तो वॉल्यूम डबल हो गया, तो कॉन्सेंट्रेशन डिवाइडेड बाई टू, बस खत्म हो गया, कुछ नहीं बचा। तो ये कितना आ गया, वन बाई फोर इंटू टेन की पावर माइनस फोर्टीन, ये आएगा, सही ना। केएसपी दिया है, केआईपी निकाल लिया, कंपेयर कराना जरा, किसको कंपेयर कराना है, इसको किससे, इससे कराना जरा कंपेयर, कौन सा बड़ा है, साफ साफ दिख रहा है टेन की पावर माइनस दस बड़ा होता, माइनस चौदह है वो, है ना, तो ये बड़ा है, मतलब मतलब ये है कि केएसपी ज्यादा है किससे, केआईपी से, ये ज्यादा ये कम, तो पीपीटी होगा क्या, नहीं, no precipitation no PPT formation. समझ गए बात को। इस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं jee NEET में, आप आराम से सॉल्व कर सकते हो, बहुत आराम से। कैसे करना है मैंने आपको अप्लाई करके दिखा दिया, ठीक है, फटाफट से नोट करेंगे। चलो भाई, effect on solubility due to complex formation, ये प्योरली एडवांस में है, और इसके बाद वाला सिलेक्टिव प्रेसिपिटेशन, ये भी आपका एडवांस में। चलो दो टॉपिक बचे हैं अपने, फटाफट से कवर कर लेते हैं, एडवांस में है ये टॉपिक।
ठीक है, effect on solubility due to complex formation. यहां पर कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन की बात हो रही है, ध्यान रखना है ना। कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या होता है पहले ये समझ लो। कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है बेटा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, जो कि क्लास ट्वेल्थ में आता है। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा यहां पर एक चीज बता देता हूं, कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन का मतलब यहां पर कुछ ऐसा होता है जैसे सिल्वर क्लोराइड ने रिएक्शन करी किसके साथ, अमोनिया के साथ, तो क्या होता है यहां पर Ag NH3 whole twice इस तरीके से बनता है Cl ऐसा। तो ऐसे जो बड़े ब्रैकेट में लिखा होता है ये, इसको हम बोलते हैं कॉम्प्लेक्स। इसको क्या बोलते हैं बेटा, कॉम्प्लेक्स बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स। और इनका फॉर्मेशन होना मतलब बहुत अच्छी बात होती है, इनका फॉर्मेशन होना मतलब रिएक्शन होने की बहुत अच्छी बात है ये। क्यों, ये स्टेबल होते हैं। अब बाकी सारी बातें हम क्लास ट्वेल्थ में करेंगे, बस ये समझ लो जब रिएक्शन होती है तो ऐसे बड़े ब्रैकेट में जो लिखते हैं ना वो कॉम्प्लेक्स या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होते हैं, क्लास ट्वेल्थ में डिटेल में आएगा, ठीक। चलो भाई इसको हटा रहा हूं मैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। क्या कह रहे हैं आपसे, SOLUBILITY पर इफेक्ट देखें कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन की वजह से। तो ध्यान से देखना जरा, मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं। मान लो मेरे पास AgBr दे रखा है, ठीक है, ये टूट रहा है किसमें, Ag प्लस में और Br नेगेटिव में, और इसका कुछ Ksp आपको दिया जाएगा, और Ksp usually partially soluble salt होते हैं तो Ksp उनका बहुत कम होता है। Ksp क्या होता है, बहुत कम होता है, इतना आप पक्का ध्यान रखो, ठीक। अब मुझे एक बात बताओ, AgBr को, AgBr को अगर मैं अमोनिया के सॉल्यूशन में डालूं, ये जो बातें चल रही है किसकी चल रही है, effect on solubility due to complex formation, मतलब, मतलब हम ऐसा बोल रहे हैं कि AgBr, AgBr is dissolved in, AgBr is dissolved in aqueous ammonia, ठीक है। कभी कभी यहां पर NH4OH भी लिख सकते हो, क्योंकि एक्वस अमोनिया मतलब अमोनिया प्लस वाटर, जो कि NH4OH दे देता है, है ना। तो एक्वस अमोनिया में आपने डिसॉल्व किया, डिसॉल्व करोगे तो AgBr, AgBr, Ag plus और Br नेगेटिव बनाएगा, सही बात है। और जो Ag प्लस है, ध्यान से सुनना, और जो Ag प्लस है वो, वो अमोनिया के साथ, अमोनिया के साथ कंबाइन हो जाता है बेटा। तो होता क्या है, जैसे ही तुम, जैसे ही तुम, जैसे ही तुम AgBr को अमोनिया के सॉल्यूशन में डालोगे तो AgBr टूटेगा, Ag प्लस देगा, Br माइनस देगा। अब Ag प्लस अमोनिया के साथ रिएक्शन कर लेगा, है ना, तो ये क्या है, रिएक्शन करेगा तो ये है, ये इसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स। ये क्या बन रहा है, कॉम्प्लेक्स। और मैंने आपको बताया था कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन का मतलब ये है, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात मतलब केएफ जो दिया जाएगा वो बहुत ही ज्यादा दिया जाएगा, तो केएफ बहुत ज्यादा होता है। क्यों? क्योंकि कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन बनना अच्छी बात होती है, रिएक्शन फॉरवर्ड जाएगी। केएफ मतलब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, मींस केएफ को हम बोलते हैं कि फॉर्मेशन। एफ का मतलब क्या है? फॉर्मेशन, मतलब equilibrium constant for formation of complex. ध्यान से सुनो, equilibrium constant for formation of complex, तो एफ का मतलब फॉर्मेशन होता है, केएसपी तो आप जानते ही हो, ठीक है। तो यहां जो फॉर्मेशन के लिए आपको के दिया जाएगा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, वो बहुत ज्यादा होता है। क्यों? क्योंकि ये ज्यादा होता है, मतलब ये स्टेबल होता है तो ये ज्यादा बनेगा, ज्यादा बनेगा मतलब केएफ ज्यादा हुआ, सीधा सा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है। चलो भाई अब स्टार्ट करते हैं अपन कहानी। जैसे ही आपने AgBr को अमोनिया के सॉल्यूशन में डाला, कहानी कुछ ऐसी हुई। अब सुनो, इसकी SOLUBILITY अगर S है तो ये जीरो जीरो, S ना मान के X मान लो, तो एक्स वाई जेड में फॉर्मूला लिख लेंगे। इसकी SOLUBILITY X है तो ये जीरो जीरो, ठीक। AgBr डिस्कार्ड करते हो, Ag प्लस सॉरी S नहीं X लिखोगे क्योंकि X है, X लिखोगे और ये भी X लिखोगे, ऐसे लिखते हो, X zero zero discard X X, ठीक है। अब Ag प्लस यहां पर शुरू करोगे X से, अमोनिया का सॉल्यूशन है तो बेटा कुछ ना कुछ इसकी कॉन्सेंट्रेशन या मोल्स दे रखे होंगे, तो मैंने मान लिया कि इसकी कॉन्सेंट्रेशन Z है, ठीक है, Z है। अगर Z है तो ये स्टार्टिंग में होता नहीं है, सही ना, ये स्टार्टिंग में होता नहीं है। तो अब क्या लिखोगे, X में से कुछ कम करोगे, मान लो Y कम किया, ये रिएक्शन जब बढ़ेगी तो X में से कुछ कम करोगे, मान लो Y कम किया, यहां पर Z में से कितना कम करोगे, 2y कम करोगे। ध्यान से समझना, बहुत आराम आराम से समझा रहा हूं। X में से Y कम हुआ तो Z में से 2y होगा ना, इक्विलिब्रियम में ऐसे लिखते थे अपन, कोफिशिएंट इसका 2 है तो इसका 1 मोल से इसके 2 मोल कंज्यूम हो रहे तो इसके Y से इसके 2y होंगे ना, तो Z में से 2y कम हुआ, ये कितना बनेगा बेटा, Y बनेगा। समझ गए? एक बार फिर से आराम से देख लो, बहुत प्यार मोहब्बत से देखो। AgBr को अमोनिया में डाला तो AgBr पहले टूटा, Ag प्लस दिया, Br माइनस दिया। अब Ag प्लस अमोनिया के साथ रिएक्शन करके कॉम्प्लेक्स बना लेगा, तो Ag प्लस ने जब इससे रिएक्शन करके कॉम्प्लेक्स बनाया तो Ag प्लस कुछ कम होगा, अमोनिया भी कुछ कम होगा। स्टार्टिंग में Z मान लिया इसकी मोलर कॉन्सेंट्रेशन, तो Z में से 2Y कम होगा और ये Y बनेगा, ठीक है। तो ये यहां पर X इसकी SOLUBILITY है और Z क्या है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अमोनिया है, ठीक। चलो भाई ये कहानी समझ में आई इतनी। अब ध्यान से देखना जरा, अब बहुत आराम से आपको देखना है। मैं एक काम करता हूं, इसको थोड़ा सा शिफ्ट कर देता हूं तो जगह बनेगी थोड़ी सी, हो जा, कहां जा रहा है, थोड़ा शिफ्ट कर रहे हैं, ठीक है। कहां गया, थोड़ा स्लो चल रहा है, क्या हुआ भाई प्रोसेसर को? हाँ सही है ना, ठीक है, हम्म, चलो थोड़ा शिफ्ट कर दिया। अब ध्यान समझना, अब मैं क्या कर रहा हूं, यह है मेरी इक्वेशन नंबर वन, यह है इक्वेशन नंबर वन और यह है इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। इन दोनों को मैं ऐड कर रहा हूं, इन दोनों को मैं ऐड कर रहा हूं। तो जरा ध्यान से सुनना। पहली बात तो मैंने, मैंने क्या किया, यहां Ag plus X minus Y है तो फाइनल ये भी x माइनस वाई लिखना पड़ेगा आपको, ये ध्यान रखना। ध्यान से सुन लो जरा क्या लिखा मैंने। ये अगर मैंने यहां से Ag प्लस में से y कम किया था तो x माइनस वाई, तो फाइनल कॉन्सेंट्रेशन ही लिखोगे ना, x माइनस वाई। अब इन दोनों को ऐड करो, जब तुम इन दोनों को ऐड करोगे तो कैसा दिखेगा, जब तुम इन दोनों को ऐड करोगे तो ऐसा दिखेगा, मैं लिख रहा हूं यहां one plus two, one plus two, ठीक है। इन दोनों को ऐड करोगे तो ऐसा दिखेगा AgBr plus Ag plus cut जाएगा, ये दोनों ऐड करोगे तो ये कट जाएगा, AgBr प्लस दो अमोनिया, ठीक है। इससे क्या बचेगा, ये कॉम्प्लेक्स बचेगा और Br माइनस। देखो तो क्या बचेगा, Ag NH3 whole twice positive और Br नेगेटिव। ध्यान से देख लो जरा एक बार फिर समझ लो। मैंने यहां x माइनस वाई क्यों किया, क्योंकि यहां भी y कम हो गया था, तो फाइनल Ag प्लस की कॉन्सेंट्रेशन तो x माइनस वाई होगी ना। जब मैं इन दोनों को ऐड करूंगा तो ऐसा दिखेगा, और ऐड करने पर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाते हैं, मल्टीप्लाई, तो Ksp इंटू क्या आ जाएगा, Kf आ जाएगा, यही आएगा। तो AgBr बचेगा, अमोनिया बचेगा, AgNH3 whole twice plus और Br माइनस, क्या कट जाएगा, Ag प्लस कट जाएगा, ठीक है। अब मैं इसी चीज को अगले पेज पे लिख देता हूं ताकि फिर मैं वहां सॉल्व करके आपको दिखा सकूं, है ना, सही है। देखो ये मैं हटा देता हूं, ध्यान से समझना जरा बात को अब, है ना, थोड़ा सा टाइम बचा है बस, समझ लो जरा सारी चीजें को भी हटा देता हूं। AgBr, चलो पहले लिख लेता हूं फिर हटा दूंगा। क्या लिखा है, क्या इक्वेशन बनी आपकी, AgBr प्लस दो अमोनिया, इससे क्या आया, AgNH3 whole twice plus और क्या आया, Br माइनस, ठीक है, अब हटा देते हैं, और Ksp Kf आया, ठीक है, Ksp इंटू Kf आया। ये इक्वेशन नंबर थ्री बोल रहा हूं मैं। अब मुझे एक बात बताओ, जब तुमने वन और टू को ऐड करके थ्री लिखा तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट मल्टीप्लाई होगा Ksp Kf। अब लिख लेना जरा, Ksp Kf लिखो जरा, क्या आएगा, Ksp इंटू Kf, क्या लिखोगे, AgNH3 whole twice plus की कॉन्सेंट्रेशन, पीछे से उठा लो कितनी आई थी, AgNH3 whole twice plus की कॉन्सेंट्रेशन Y आई थी, ठीक है, तो मैं यहां लिख देता हूं ये Y आई थी। Br माइनस की कॉन्सेंट्रेशन कितनी आई थी, सॉरी Br माइनस की कॉन्सेंट्रेशन कितनी आई थी, X आई थी, ठीक है, ये भी लिख लेते हैं, X आई थी। अमोनिया की कितनी आई थी, अमोनिया की Z माइनस टू वाई, देखते जाओ Z माइनस टू वाई, तो यहां लिख देता हूं Z माइनस टू वाई। और AgBr की कितनी थी, AgBr की कितनी थी, अच्छा ये तो डिस्कार्ड कर दिया था, ठीक है, इसकी कुछ भी नहीं लेते ऐसा। अब देखो जरा Ksp into Kf is equal to, ये क्या आया, y into x divided by, ये तो डिस्कार्ड है, मतलब z माइनस टू वाई का होल स्क्वायर, ऐसे लिखना है। और अब यहां पर बेटा हम लगाएंगे अप्रोक्सीमेशन। क्या अप्रोक्सीमेशन लगेगा, यहां पर मैं ये बोलूंगा कि x माइनस वाई को जीरो होना चाहिए। पूछो क्यों, आ जाओ फिर बताते हैं क्यों। देखो मैं ये बोल रहा हूं यहां पर कि ये जो Ag प्लस निकाला ना, ये ये x माइनस वाई जीरो होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? आपने बोला Kf बहुत ज्यादा होता है, अगर Kf बहुत ज्यादा होता है तो रिएक्शन ये वाली कहां जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, और अगर फॉरवर्ड में जाएगी तो Ag प्लस मैक्सिमम कंज्यूम हो जाना चाहिए, मतलब पूरा कंज्यूम हो जाना चाहिए, मतलब x माइनस वाई जीरो हो जाना चाहिए, खत्म हो जाना चाहिए। ध्यान से सुन लो जरा, अगर Kf बहुत ज्यादा है तो Ag प्लस जितना आया यहां से, वैसे भी कम ही आता है, जितना भी आया यहां से वो सारा का सारा यहां जाकर खत्म होकर कॉम्प्लेक्स बना देगा। अगर Kf ज्यादा बोल रहे हो तुम तो कह रहा हूं मैं ऐसा, अगर Kf ज्यादा तुम बोल रहे हो ना, इसका मतलब ये पूरा का पूरा Ag प्लस कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, इस कॉम्प्लेक्स में, मतलब ये खत्म हो जाएगा, मतलब x माइनस वाई जीरो, इसका मतलब क्या है, x और y क्या हो जाएं, बराबर हो जाएं। अब यही कंडीशन मैं यहां लिख रहा हूं, देखो x माइनस जीरो हो जाए, x माइनस वाई जीरो हो जाए, मतलब x क्या हो जाए, y हो जाए। तो मैं यहां से y हटा के x पुट कर रहा हूं और फाइनल फॉर्मूला बना के दे रहा हूं, डेरिवेशन से मतलब नहीं है, आप फाइनल फॉर्मूला आज के बाद याद रखेंगे। क्या, Ksp into Kf is equal to x square, क्योंकि इसको भी x रख दिया, डिवाइडेड बाय यहां z माइनस वाई को x रख दो, टू एक्स का whole square. This is your final formula for complex formation. अब यहां पर x क्या है, x तुम्हारी SOLUBILITY है, क्या है, SOLUBILITY है, और Z क्या था, ये कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अमोनिया थी, जो कि आपको क्वेश्चन में गिवन होगी। खत्म हो जाएगा काम, ठीक है। फटाफट से एक बार फिर से क्विक रिकैप कर लेते हैं इस टॉपिक का। <coughs> हमें क्या करना था, AgCl को अमोनिया के सॉल्यूशन में डालना था। पहली रिएक्शन ऐसी होगी, यहां से Ag प्लस बनेगा, दूसरी रिएक्शन में वो कॉम्प्लेक्स बना लेगा। इसकी SOLUBILITY x मानी, जीरो जीरो, डिस्कार्ड x और x, y तो बाद में लिखा हमने, पहले x और x लिखा था। अब ये x है, ये z है, ये z गिवन होगा क्वेश्चन में, ये जीरो, x में से y कम हुआ तो अब ये x माइनस वाई बचा ना, इसलिए हमने यहां x माइनस वाई लिख दिया, ठीक। Z में से टू वाई कम होगा, ये y, इन दोनों को ऐड कर दिया, वन प्लस टू, ये आ गई। इसी इक्वेशन को मैंने आगे लिख लिया यहां पर, और इसका K S P into K F, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट अपन ने लिख लिया। अब एक अप्रोक्सीमेशन लगाया क्या, x माइनस वाई को जीरो होना चाहिए। क्यों लगाया, क्योंकि ये Ag प्लस कंज्यूम हो जाना चाहिए पूरा। क्यों होना चाहिए, क्योंकि आप बोल रहे हो ना KF बहुत ज्यादा है, फॉर्मेशन बहुत ज्यादा है, तो KF बहुत ज्यादा है तो ये पूरा कंज्यूम हो जाएगा, मतलब x माइनस वाई जीरो हो जाएगा, मतलब x is equal to y यहां पर पुट कर दो और फाइनल आपका फॉर्मूला बन गया। अब इसी को न्यूमेरिकल में अप्लाई करेंगे, फटाफट से इसको नोट कर लो आप। पहले आप क्या करो, इस वाले को पॉज करो और नोट करो, ठीक। अब इस वाले को पॉज करके नोट करना। अब हम आगे बढ़ेंगे, अब न्यूमेरिकल अप्लाई करके बता रहा हूं। देखो, what mass of AgI will dissolve in one litre of one molar ammonia. सीधी सी बात है भाई, देखो सीधा फॉर्मूला, सीधा फॉर्मूला भाई, कुछ करना ही नहीं है। KSP into KF is equal to X square upon Z minus two X का होल स्क्वायर। खत्म हो गई कहानी, पुट कर दो वैल्यू, आंसर सीधा। केएसपी कितना है, 1.5 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्सटीन। केएफ कितना है, देखो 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 देखो, केएफ कितना ज्यादा है, प्लस में सात, जबकि यहां माइनस में सोलह, कितना ज्यादा होता है, है ना। इंटू वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की power seven is equal to X square. अच्छा एक्स भी पुट कर दो, अच्छा एक्स तो निकालना ही है ना, एक्स क्या SOLUBILITY निकाल लेंगे, उससे मोल निकाल लेंगे, मोल से वेट आ जाएगा, ठीक है। चलो एक्स निकालना है, डिवाइड बाय जेड तो पता है ना तुम्हें वन मोलर, ठीक है, तो वन माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर। खत्म हो गई कहानी, सॉल्व कर लो इसको, क्या है one point five into one point six. एक काम करते हैं ना, वन पॉइंट, इसको ही वन पॉइंट फाइव ही ले लेते हैं अप्रोक्सीमेट, है ना, तो ये हो जाएगा वन पॉइंट फाइव और वन पॉइंट फाइव, पंद्रह का स्क्वायर लिख देता हूं मैं, है ना, सीधा सीधा, ठीक है, पंद्रह का स्क्वायर, ये वाली चीज पंद्रह का स्क्वायर हो गई। और कुछ बचा है क्या? और दो पॉइंट हटाए मैंने, यहां से ही पॉइंट हटाया, यहां से ही पॉइंट, नीचे सौ आएगा, सौ मतलब ये दस की पावर पांच हो जाएगा, और यहां माइनस सोलह है और यहां पांच है, माइनस ग्यारह। सही किया है कि नहीं किया है? सही है, हम्म सही है ना। या एक काम करो ना, इसकी पावर अच्छी अच्छी दिख रही है क्या, माइनस सोलह और सात, माइनस सोलह और सात कितना होता है, माइनस नौ। हाँ तो एक काम करते हैं, देखो इसको सॉल्व करके माइनस सोलह और सात माइनस नौ हो गया, और वन पॉइंट फाइव और वन पॉइंट सिक्स ये आपका टू पॉइंट फाइव के अप्रोक्सीमेटली हो जाएगा। नहीं टू पॉइंट फाइव के अप्रोक्सीमेटली होगा क्या, टू पॉइंट टू फाइव के अप्रोक्सीमेटली होगा, दो सौ पच्चीस है ना। हाँ तो मैं एक काम करता हूं, इसको लिख रहा हूं पच्चीस इंटू टेन की पावर माइनस दस। अब क्लियर है, बाकी मल्टीप्लाई करके आप देख लो, अप्रोक्सीमेटली पच्चीस इंटू टेन की पावर माइनस दस, ठीक है, is equal to x square upon one minus two x का होल स्क्वायर। मैंने यहां पर अप्रोक्सीमेशन लगा के लिख दिया है, ठीक है, आप देख लेना एक बार खुद से भी कैलकुलेट करके। अब मैं देखो क्या कर रहा हूं, मुझे एक बार बताओ, x square upon one minus two x का होल स्क्वायर, तो इसको यहां लाओगे तो ये अंडर रूट आ जाएगा, तो ये कितना बचेगा, पांच इंटू दस की पावर माइनस पांच बचेगा। अंडर रूट तो लेना जानते ही हो आप, है ना। Is equal to x upon one minus two x. अब ध्यान से देखना जरा, चाहो तो इसको पूरा सॉल्व कर लो भाई, इसको यहां ले जाके मल्टीप्लाई कर कर आके एक्स निकाल लो, या एक अप्रोक्सीमेशन और मार दो, क्या वन के रेस्पेक्ट में टू एक्स कम होगा। क्यों कम होगा, क्योंकि एक्स तो तुम्हारा ऑलरेडी इतना दिख रहा है ना भाई, ये पूरा सॉल्व करके ये पूरी इक्वेशन ये वाली, इसकी वैल्यू इतनी है, तो टेन की पावर माइनस फाइव बहुत कम होता है, जब तुम ये लो भी लोगे तो भी उतना डिफरेंस नहीं आएगा, है ना। तो आप ये नेग्लेक्ट कर सकते हो, बाकी आपकी इच्छा आप पूरा सॉल्व करके भी देख सकते हो। मैं आपको सीधे आंसर लिख के दे रहा हूं, वन के रेस्पेक्ट में ये नेग्लेक्ट मतलब ये एक्स, तो एक्स क्या आ गया, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। ये क्या आया, ये तुम्हारी SOLUBILITY आई, किसकी, एजीआई की। मतलब मैं लिख सकता हूं क्या, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एजीआई है ये कितनी है, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फाइव है, ठीक। अब इसी को ही हम क्या करेंगे, वेट वगैरह में कन्वर्ट करेंगे। पहले आप प्रोसेस समझ लो, क्या सीधा फॉर्मूला लगाया, केएसपी इंटू केएफ मैंने मल्टीप्लाई करके इतना लिख दिया, अप्रोक्सीमेटली आ रहा है इतना, है ना, और x square upon one minus two x का होल स्क्वायर अंडर रूट लेके ये लिख दिया, वन के रेस्पेक्ट में टू एक्स नेग्लेक्ट कर दिया। क्यों, आप चाहो पूरा सॉल्व करना तो भी कर सकते हो, मैंने ये मान के सॉल्व कर दिया approximate calculation. What mass of AgI निकालना है, तो एक काम करो, इसको नोट करो जल्दी फटाफट पॉज करके, ठीक है। अब देखो जरा, मैं इसी को सॉल्व कर देता हूं, यहां पर मैं इसको सॉल्व कर देता हूं। क्या निकालना, वेट निकालना है ना तुम्हें, तुम्हें क्या निकालना था, ये इसका वेट निकालना था ना। तो आपको कॉन्सेंट्रेशन एजीआई की पता है कितनी है, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फाइव, ये एजीआई की कॉन्सेंट्रेशन है, ध्यान से देखना है ना। अब मुझे एक बात बता दो आप कि मोल्स कैसे निकलेंगे, मोल्स ऑफ एजीआई। वॉल्यूम मुझे पता था वन लीटर, तो मोल भी इतने ही हो जाएंगे, ठीक है भाई, मोल पता चल गए। वेट निकालोगे कैसे, weight of weight of AgI कैसे आएंगे, मॉलिक्यूलर वेट से मल्टीप्लाई कर दो। मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है एजीआई का? 108 प्लस 127, 235 होता है, और 235 इंटू फाइव कर लो, कितना आ जाएगा ये? 235 इंटू फाइव, पच्चीस, दो पाँच दिया पंद्रह, दो सत्रह, एक पाँच दो दस ग्यारह, ग्यारह पचहत्तर, ठीक है। तो 1175 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव ये आ जाएगा। मतलब वेट ऑफ एजीआई जो आया फाइनल आपका आंसर वो आया एक दो तीन चार और एक पांच, मतलब point zero one one seven five gram आपका फाइनल आंसर आएगा। समझ गए बात को? तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, ठीक है। बाकी ये मैथ्स है, आप ही, आप भी जानते हो, वही किया मैंने। मोलैरिटी से मोल आ गए, क्यों? आपको कॉन्सेंट्रेशन, वॉल्यूम वन लीटर दिया था और वेट, मोल से वेट आ गया, मॉलिक्यूलर वेट से मल्टीप्लाई करके। चलो आगे बढ़े, लिख लोगे? ठीक, एक सवाल और कर लेते हैं तो आपको क्लियर बिल्कुल आ जाएगा समझ में। आ जाओ जरा फटाफट से, केएसपी इंटू केएफ लिखना है सीधा सीधा। केएसपी इंटू केएफ क्या लिखोगे बेटा? X square upon Z minus two X का होल स्क्वायर, ऐसे ही लिखोगे। अरे बहुत आसान, देखो जरा ध्यान से। केएसपी कितना दिया है? फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थर्टीन, वाह यार। और केएफ कितना दिया है? ओ भाई साहब, फाइव इंटू टेन की पावर प्लस थर्टीन, कितना ज्यादा है भाई। एक्स कितना दिया है? अच्छा ये तो निकालना है, मोलर SOLUBILITY. अमोनिया की कॉन्सेंट्रेशन, अच्छा अमोनिया नहीं है इस बार, ओ भाई साहब जरूरी नहीं है आपको अमोनिया दे दिया है, आपको दे रखा है N A two S two S, N A two S two O three sodium thiosulphate, इसका भी कॉम्प्लेक्स बना लेता सिल्वर, है ना, इसलिए दिया है आपको ये, ये कॉम्प्लेक्स बना के दिया है। तो जरूरी नहीं है कि अमोनिया मिले, अमोनिया के अलावा यही मिल सकता है, कोई दिक्कत नहीं। क्या है उसकी molarity? Point one minus two X का होल स्क्वायर, यहां से एक्स निकालना, आंसर आ गया आपका। सॉल्व कर लोगे ये? चलो मैं सॉल्व कर देता हूं। इससे तो ये उड़ा दो, और पांच का स्क्वायर आप जानते ही हो पच्चीस होता है, है ना, is equal to X square upon point one minus two X का होल स्क्वायर, अंडर रूट ले लें इसका, तो ये आएगा पांच X upon point one minus two X, under root ले लिया, ठीक। अच्छा अब ये नेग्लिजिबल वैल्यू नहीं है, जैसे टेन की बार माइनस फाइव माइनस सिक्स वो पिछले केस में किया था तो कर दिया था, यहां मत करो, और सिंपल भी ये कैलकुलेशन कर सकते हो ना। तो पांच इंटू पॉइंट वन कितना हो गया, पॉइंट पांच is equal to sorry point पांच माइनस दस X is equal to X, ग्यारह x is equal to point पांच और x is equal to point पांच बाय इलेवन, ठीक है। पॉइंट पांच बाई इलेवन कितना आएगा, अगर दस होता तो पॉइंट जीरो पांच आता, आसपास ही कुछ आएगा। देखो जरा ये पॉइंट हटा दो जरा, पांच बाई ग्यारह कर लो तो कितना आएगा, पांच बाई ग्यारह, पांच बाई ग्यारह कितना आएगा, ग्यारह से कटा चार बार चवालीस, छः पॉइंट पाँच चार पाँच बाई दस, पॉइंट जीरो चार पाँच, ठीक है, इतना मोलर, ये आपका आंसर आ गया, पॉइंट जीरो फोर फाइव आएगा SOLUBILITY ऑफ AgBr। समझ गए? तो बड़ा सिंपल है, क्या करा मैंने, फॉर्मूले से शुरू करा, सीधा खेल फटाफट से हो गया, ठीक। नोट करो जल्दी से। चलो भाई, selective precipitation I thought last topic है, ठीक है। समझ लो जरा सिलेक्टिव प्रेसिपिटेशन का मतलब क्या होता है। सिलेक्टिव प्रेसिपिटेशन का मतलब यह है कि आपको एक कंटेनर दिया जाएगा, उसमें आपको बहुत सारे आयन दे दिए जाएंगे और ऊपर से कोई इलेक्ट्रोलाइट मिला रहे होगे तो वो इलेक्ट्रोलाइट का कुछ भी पार्ट जो होगा वो उन आयन के साथ रिएक्शन करके सॉल्ट बनाएगा। अब आपसे ये पूछेंगे बताओ कौन सा सॉल्ट पहले प्रेसिपिटेट हो रहा है, या जब दूसरा सॉल्ट प्रेसिपिटेट हो रहा है तो पहले की कॉन्सेंट्रेशन बताओ, तीसरे की बताओ, इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं। बेसिक कॉन्सेप्ट आपको समझाता हूं और फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन करके बताऊंगा, तो क्वेश्चन से आप बहुत आसानी से समझ जाते हैं, ये तो मुझे पता है, है ना। जैसे ये कंटेनर है, ठीक है, थोड़ा और बड़ा ले लेते हैं। ये कंटेनर है, इस कंटेनर में दिख रहा है ना, इस कंटेनर में मुझे दे रखा है सपोज एक x माइनस आयन और एक y माइनस आयन। मैं दो आयन लेके बता देता हूं। ये आयन मुझे दे रखे हैं, इनकी कुछ पर्टिकुलर कॉन्सेंट्रेशन दे रखी है। अब मैं इसमें अपनी तरफ से मिला रहा हूं कोई मेटल का सॉल्ट, मैंने मान लिया M plus, M N O three, metal nitrate, ऐसे हो सकते हैं कुछ सॉल्ट, है ना। तो मेरे पास कोई सॉल्ट है जिसका मेटल कैटायन है, तो मेटल कैटायन जब इसके साथ रिएक्शन करेगा, इस इस वाले सॉल्यूशन में जब आएगा तो ये रिएक्शन करेगा एम एक्स बनाएगा और एम वाई के साथ रिएक्शन करके एम वाई बनाएगा, ठीक है। और ये दोनों जो हैं वो स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट होंगे, तो इसका अपना इक्विलिब्रियम चल रहा होगा m प्लस वाई माइनस और इसका अपना इक्विलिब्रियम चल रहा होगा m प्लस एक्स माइनस। लेकिन आपको यह बताना होता है क्या, देखो इसका अपना केएसपी दे रखा होगा केएसपी वन और इसका अपना केएसपी दे रखा होगा केएसपी टू मान लेते हैं। आपको ये बताना होगा कि इन दोनों सॉल्ट में से कौन से, एम एक्स और एम वाई में से कौन सा पहले प्रेसिपिटेट बनाएगा, या जब पहला वाला प्रेसिपिटेट बना रहा होगा तो दूसरे की कॉन्सेंट्रेशन क्या होगी और दूसरा बना रहा होगा तो पहले की कॉन्सेंट्रेशन क्या होगी। अब ये सारी चीजें आपको न्यूमेरिकल से समझ में आएंगी। कॉन्सेप्ट मैंने समझा दिया क्या है, डिफरेंट आयंस आपको दिए जाते हैं, उसमें कोई मेटल आयन का सॉल्ट डालते हैं तो वो आयन के साथ एक स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट बनाता है और आपसे पूछेंगे बताओ पहले वाले सॉल्ट को प्रेसिपिटेट, मतलब पहले कौन सा सॉल्ट प्रेसिपिटेट होगा, अगर पहले प्रेसिपिटेट हो गया तो दूसरे तीसरे सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन बताओ। पूरी की पूरी चीजें न्यूमेरिकल से क्लियर होंगी, ध्यान से देखना। आप नोट करना चाहोगे तो कर लेना इसको, है ना। अब देखो जरा ध्यान से, ये सवाल है, पूरा डिटेल में क्वेश्चन है, ठीक है, सारी की सारी चीजें मैंने इसमें डाल दी। पहले आप फटाफट से क्वेश्चन पढ़ लो, क्या कह रहे हैं पढ़ लो जरा एक बार, बाकी मैं भी पढ़ूंगा।
पढ़ो पढ़ो जल्दी पढ़ो, क्या कह रहे हैं। अगर सीखना है ना तो आपको पढ़ना भी पड़ेगा, सारी चीजें हम ही नहीं करेंगे, तुम भी कुछ करोगे। दिख रहा है अच्छे से? हम्म, पढ़ो जरा। A solution containing Cl negative, Br negative, I negative, 10 की पावर माइनस टू मोलर इनिशियली, ठीक है, दे रखा है। To this solution silver nitrate is gradually added. Calculate calculate calculate, वाह। First part, which ion will precipitate first, कौन सा आयन पहले पीपीटी बनाएगा, ठीक है। Second, concentration of Ag plus when first ion start PPTing, okay. Concentration of I minus and Cl minus when Ag C AgBr start PPTing, बहुत बढ़िया। Concentration of Br minus when AgCl start PPTing, बहुत बढ़िया। चलो केएसपी दे रखे, चलो स्टार्ट करें। तो मैं एक काम करता हूं, सबसे पहला काम ए पार्ट ले लेता हूं, बीसीडी अगले वाले उसमें ऐड कर दिया मैंने, ठीक है। एक एक करके तोड़ तोड़ के स्टार्ट करेंगे। पहला सवाल एक बार फिर पढ़ेंगे। A solution containing Cl minus, Br minus और आई माइनस। समझना जरा बात को, ध्यान से समझना है ना, थोड़ा सा टाइम बस और दो, आपको पूरा कॉन्सेप्ट सिखा के जाएंगे। क्या क्या दिया है, Cl माइनस, Br माइनस और आई माइनस, ये सॉल्यूशन में पड़े हुए थे। कॉन्सेंट्रेशन सबकी बराबर थी 10 के पावर माइनस टू मोलर। अब इसमें तुमने AgNO3 ग्रेजुअली ऐड किया, मतलब धीमे धीमे ऐड किया, धीमे धीमे, बूंद बूंद, एक एक करके, धीमे धीमे। तो आपने इसमें क्या डाला, क्या डाला, सिल्वर नाइट्रेट। इसमें डाला आपने क्या, सिल्वर नाइट्रेट। जब तुमने इसमें सिल्वर नाइट्रेट डाला तो तीन सॉल्ट बनेंगे स्पेरिंगली सॉल्युबल, AgCl, AgBr, AgI। क्यों भाई, सीधी सी बात है, सिल्वर नाइट्रेट डालोगे तो सिल्वर पॉजिटिव जो होगा मेटल कैटायन, वो इन आयन के साथ सॉल्ट बनाएगा। अब कौन सा पहले सॉल्ट बनेगा कौन सा बाद में बनेगा वो डिपेंड करता है, लेकिन सॉल्ट तो तीन बनेंगे, तभी आपको तीन केएसपी दे रखे हैं उनके, है ना। अब ध्यान से देखो कौन सा आयन पहले पीपीटी बनाएगा, बताना जरा। पीपीटी की कंडीशन आप मुझे बता सकते हो, पीपीटी की कंडीशन क्या होती है? पीपीटी की कंडीशन होती है बेटा केएसपी क्या हो, कम हो, और केआईपी क्या हो, केआईपी क्या हो, ज्यादा हो, सही है ना। पीपीटी की कंडीशन यही होती है कि नहीं होती है, अभी बताया था पीछे। केएसपी कम होगा, केआईपी ज्यादा होगा, तभी पीपीटी होगा। क्लियर बात है। फॉर न्यूमेरिकल पर्पस अगर मैं इसको इक्वल टू लेके चल लूं, मैं ऐसा बोल देता हूं कि सैचुरेटेड सॉल्यूशन है, इक्वल टू है, अगर उससे कॉन्सेंट्रेशन आपकी ज्यादा या कम, वो हम कंपेयर करा लेंगे, हुई तो पीपीटी हो जाएगा। ठीक, मतलब मैं ऐसा बोल रहा हूं क्या कि KSP is equal to KIP की कंडीशन लेकर हम न्यूमेरिकली सॉल्व कर लेंगे फॉर न्यूमेरिकल। ठीक है, सॉल्व तो ऐसे करेंगे लेकिन लास्ट में हमें इनइक्वालिटी लेके सॉल्व ही करना पड़ेगा, मैं बताऊंगा कैसे करना है। For numerical KSP is equal to KIP लेके मैं सॉल्व कर रहा हूं, कैसे अब मुझे बताना जरा।
अगर ध्यान से सुनना, अगर Ag प्लस को मैंने इसमें डाला, किसमें, Cl माइनस में डाला, Br माइनस में डाला, I माइनस में डाला, अगर मैं Ag प्लस को Cl माइनस के साथ ले लूं, ध्यान से देखना आप, बहुत ध्यान से, अगर मैं ऐसा बोलूं Ag प्लस Cl माइनस के साथ आके क्या बनाएगा, AgCl बनाएगा, ठीक है। तो ध्यान से देखना क्या बनेगा, Ag प्लस बनेगा, Cl माइनस बनेगा, इसका Ksp गिवन है 10 की पावर माइनस टेन, ठीक है। और KIP क्या होगा, Ksp इज इक्वल टू लिख रहा हूं क्या, KIP। फॉर न्यूमेरिकल हम ऐसे सॉल्व कर रहे हैं। KIP कितना, concentration of Ag plus into concentration of Cl minus. अब मैं यहां वैल्यू पुट कर रहा हूं, क्या Ksp की वैल्यू AgCl के लिए कितनी है, 10 की power minus ten is equal to concentration of Ag plus, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता concentration of Ag plus, Cl minus की कितनी है, 10 की पावर माइनस टू इनिशियल गिवन थी। तो यहां से Ag प्लस की कॉन्सेंट्रेशन क्या आई बेटा बताना, ये आई 10 की पावर माइनस एट, मतलब 10 की पावर माइनस एट मोलर जब इसकी कॉन्सेंट्रेशन होगी तब ये सैचुरेटेड सॉल्यूशन होगा, ठीक। अब अगर मैं ऐसा बोलूं कॉन्सेंट्रेशन 10 की पावर माइनस एट से, 10 की पावर माइनस एट से कम होगी, कम होगी तो प्रेसिपिटेट बना लेगा भाई, 10 की पावर माइनस एट पे सैचुरेटेड है ना। Ag प्लस कॉन्सेंट्रेशन अगर, ध्यान सुनना, Ag प्लस कॉन्सेंट्रेशन अगर 10 की पावर माइनस एट है तब तो ये सैचुरेटेड है। मान लो मैं इसको 10 की पावर माइनस नाइन कर दूं, है ना, 10 की पावर माइनस नाइन कर दूं, 10 की पावर माइनस नाइन का मतलब क्या है, मैंने कॉन्सेंट्रेशन और कम कर दी। अभी इसको छुपा लो, मान लो ये है मेरे पास ये, अगर मैं इसको, इसको अभी छुपा लो, ठीक है, अगर मैं यहां पर Ag प्लस 10 की पावर माइनस नाइन रख दूं, ठीक, तो क्या आएगा, 10 की power minus nine into minus two कितना होता है, माइनस इलेवन, ठीक है, ये माइनस इलेवन, ये माइनस टेन, मतलब Ksp बड़ा है KIP छोटा है, मतलब प्रेसिपिटेट तो होगा ही नहीं। मतलब 10 की पावर माइनस एट से कम नहीं, 10 की पावर माइनस एट से ज्यादा रखने पर प्रेसिपिटेट होगा, है ना। तो Ag प्लस जो सैचुरेटेड सॉल्यूशन का तुम्हारा आया वो क्या आया, 10 की पावर माइनस एट आया ना, लेकिन कॉन्सेंट्रेशन तुम्हें 10 की power minus seven, minus six, minus five रखोगे तब KIP ज्यादा होगा Ksp से। मतलब ये प्रेसिपिटेट कब होगा, जब कॉन्सेंट्रेशन, जब कॉन्सेंट्रेशन ऑफ Ag प्लस, देखते जाना, इज ग्रेटर देन क्या, 10 की पावर माइनस एट। जब 10 की पावर माइनस एट से ज्यादा होगी तब ये प्रेसिपिटेट होगा। ध्यान से, बहुत ध्यान से, ठीक है, देखते जाओ अभी। हम्म, क्या बना रहा हूं, समझना बात को, है ना, आराम आराम से समझेंगे लेकिन अच्छा समझेंगे।
अब अगर मैं AgCl की जगह AgBr ले लूं, ठीक है, अगर मैं AgCl की जगह AgBr ले लूं, AgBr, तो देखना जरा AgBr कैसे टूटेगा, Ag प्लस में और Br माइनस। सही दिख रहा है ना आप लोगों को, बिल्कुल अच्छा है ना। इसका केएसपी लिखना जरा, क्या आएगा, Ag plus concentration into Br minus concentration. इसका केएसपी कितना दिया, टेन की पावर माइनस थर्टीन, टेन की power minus thirteen is equal to Ag plus concentration into Br minus concentration. Br minus इतनी है, टेन की पावर माइनस टू। तो यहां से तुम्हारा Ag प्लस क्या आया, यहां से तुम्हारा Ag प्लस आया टेन की पावर माइनस इलेवन, सही ना, माइनस टू इधर जाएगा, टेन की पावर माइनस इलेवन। मतलब यहां Ag प्लस टेन की पावर माइनस एट लग रहा था, यहां Ag प्लस टेन की पावर माइनस इलेवन कम लग रहा है ना, मतलब इससे पहले भैया ये प्रेसिपिटेट होगा, समझना बात को। यहां Ag प्लस टेन की पावर माइनस एट लग रहा था, यहां Ag प्लस टेन की पावर माइनस इलेवन लग रहा है, मतलब इससे पहले ये प्रेसिपिटेट होगा। और एक्चुअल में जो Ag प्लस कॉन्सेंट्रेशन है वो टेन की पावर माइनस इलेवन से ज्यादा ही होनी चाहिए वैसे तो, है ना। Ag प्लस क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन टेन की पावर माइनस इलेवन होगा, तभी तुम्हारा KIP ज्यादा होगा KSP से, तभी प्रेसिपिटेशन होगा। मतलब इतना तो पक्का है ना कि इससे पहले ये प्रेसिपिटेट होगा। क्लियर? चलो भाई अब ध्यान से देखना, लास्ट में मैं आपको ट्रिक भी बता दूंगा कैसे निकालना है। अभी मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाने पर ध्यान दे रहा हूं, बाकी मैं आपको डायरेक्ट ट्रिक भी सिखा दूंगा कि कैसे पता करोगे कौन सा वाला पहले प्रेसिपिटेट करेगा, वो, वो भी हमें आता है ना। चलो ध्यान से देखना, AgI, अगर AgI होगा तो क्या बनाएगा, Ag प्लस और I माइनस। ध्यान से देखना, केएसपी लिखना जरा इसका, KSP is equal to Ag plus concentration into I minus, और इसका केएसपी कितना दिया है, इसका AgI का दस की पावर माइनस सत्रह है ना, हाँ, टेन की power minus seventeen is equal to Ag plus, और आई माइनस क्या है, टेन की पावर माइनस टू, मतलब Ag प्लस कॉन्सेंट्रेशन आ गई टेन की पावर माइनस फिफ्टीन, टेन की पावर माइनस फिफ्टीन, सही है। अब देखो जरा, यहां टेन की पावर माइनस एट, यहां टेन की पावर माइनस इलेवन, वहां तो टेन की पावर माइनस फिफ्टीन और कम कॉन्सेंट्रेशन में ही प्रेसिपिटेट हो रहा है। और एक्चुअल में होगा क्या, Ag प्लस कॉन्सेंट्रेशन क्या होनी चाहिए, टेन की पावर माइनस फिफ्टीन से ज्यादा होनी चाहिए, तभी प्रेसिपिटेट बनेगा, तभी KIP बड़ा होगा KSP से। लेकिन इतना तो पक्का है ना कि इससे पहले ये प्रेसिपिटेट होगा, मतलब पहले वाले क्वेश्चन का आंसर आपका आ चुका है क्या, Which ion will precipitate first, आप बोलोगे आई माइनस। क्यों? क्योंकि एजीआई वाले का एजी प्लस कॉन्सेंट्रेशन कम लग रहा है। अब डायरेक्ट कैसे करते, डायरेक्ट बताऊं किसका केएसपी सबसे कम है? <laughs> देखो किसका केएसपी सबसे कम है भाई, KSP is less than KIP होता है तभी तो प्रेसिपिटेट होता है। मतलब जिसका केएसपी कम, जिसका केएसपी कम उसका ही आंसर लगा देना। मतलब एजीआई, एजीबीआर, एजीसीएल, किसका केएसपी कम है? एजीआई का कम है ना, तो यही आंसर होगा सीधा आई माइनस। लेकिन वो तो jee एडवांस वाले हैं, jee एडवांस वाले हैं तो मान लो अगर उनको ये पता चल गया कि पंकज सर ने ये बता दिया पहले से ही, तो वो यहां सॉल्ट का टाइप चेंज कर सकते हैं। ये जो मैंने अभी बोला ना तुमसे, जिसका केएसपी कम वही आंसर, वो तो तब होता है जब सॉल्ट सेम टाइप का हो। देखो AgCl, AgBr, AgI, मान लो अगर कभी ऐसा बोल देते AgCl2, सपोज ऐसा, मतलब ऐसे CaBr2 मान लो, ठीक है, CaBr2, NaBr, ऐसे डिफरेंट टाइप के सॉल्ट होते तब तुम्हें यही करना होता। इसलिए तो मैं तुम्हें ये सिखा रहा था, वरना मैं डायरेक्ट नहीं बोल देता यहीं से किसका केएसपी कम है, मैं सीधे आता ये नहीं बताता आपको। क्या बोलता मैं, किसका केएसपी कम है, आप बोलते एकदम खुशी खुशी सर टेन की पावर माइनस सेवनटीन, मैं बोल देता यही पीपीटी बनेगा। क्यों? क्योंकि केएसपी कम है। लेकिन फिर बाद में कभी अगर सवाल आता ना तो आप मुझे गाली देते फिर, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको ये सिखा रहा हूं क्या एजी प्लस कॉन्सेंट्रेशन निकाल के चेक करना होगा कि किसका एजी प्लस कॉन्सेंट्रेशन सबसे कम आ रहा है। मतलब एजी प्लस कॉन्सेंट्रेशन मतलब कम आ रहा है, मतलब कम में ही काम हो गया। अगर एजी प्लस कॉन्सेंट्रेशन कम है मतलब कम में ही प्रेसिपिटेट बन गया, कम में ही काम हो गया, मतलब वही तो पहले पीपीटी बना लेगा, ठीक है। तो ये कहानी है इसकी। तो पहले वाले का आंसर आपका ये आ गया। अब आप मुझे सीक्वेंस भी बता दो पीपीटी का। पहले आई माइनस पीपीटी होगा, ठीक है, फिर बी आर माइनस होगा और फिर सीएल माइनस होगा। इस क्वेश्चन में सेम टाइप के सॉल्ट है तो केएसपी के सीक्वेंस में पीपीटी कर देना, जिसका केएसपी सबसे कम उसका पीपीटी जल्दी बनेगा। आप इसको चाहो तो रूल के फॉर्म में याद भी रख सकते हो, लेकिन यह ध्यान रखना अगर सेम टाइप का सॉल्ट होगा तभी ऐसा होगा। अगर सेम टाइप का सॉल्ट है तो जिसका केएसपी कम है, जिसका केएसपी कम है तो वो पीपीटी बनाएगा फर्स्ट, पीपीटी फर्स्ट, है ना। लेकिन ये कब वैलिड है? जब इस टाइप के सॉल्ट हो, हर एक जगह वैलिड नहीं है ये। सॉल्ट का टाइप चेंज कर देंगे ना तो कहानी बदल जाएगी, फिर तो मैं ऐसे ही करना पड़ेगा, इसलिए तो सिखा रहा हूं इतना। और ये jee मेन में नहीं आने वाला है ना, ना नीट में आने वाला है। चलो फटाफट से नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं। चलो भाई कहानी अगली कुछ क्या है, अब सेकंड पार्ट पे चलेंगे। अब आपने को ये पता चल गया, क्या पता चल गया कि which ion will precipitate first, I minus, फिर बी आर माइनस, फिर सी एल माइनस। इतना तो हमें पता चल ही गया ना, बहुत अच्छी बात पता चल गई आपको, वेरी गुड, कॉन्ग्रेचुलेशंस। ठीक है, अब देखना जरा, बी पार्ट क्या है? बी पार्ट देखो, concentration of Ag plus when first ion start PPT, ये तो हम निकाल चुके हैं। देखो देखो देखो, concentration of Ag plus when first ion start PPTing, पहले यही पीपीटी होगा ना। अगर मैं सीक्वेंस ऑफ पीपीटी लिख दूं तो पहले ये पीपीटी बनाएगा, फिर ये पीपीटी बनाएगा और फिर ये पीपीटी बनाएगा। और आपसे पूछा था क्या, Ag प्लस कॉन्सेंट्रेशन बताओ जब पीपीटी बने, मतलब फर्स्ट पीपीटी हो तो 10 की पावर माइनस फिफ्टीन आया था, लेकिन उससे ज्यादा होनी चाहिए, है ना। वो तो सैचुरेटेड के लिए हम सॉल्व करते हैं न्यूमेरिकल में, तो 10 की पावर माइनस फिफ्टीन से ज्यादा, तो इसका आंसर है Ag plus concentration is greater than 10 की power minus fifteen is the answer. Second वाले पार्ट का फटाफट से नोट करो, ठीक, हम्म, जल्दी से पॉज करके नोट कर लिया करो। अब चलते हैं थर्ड पार्ट पर। थर्ड पार्ट इसका कहाँ है? अच्छा, मैंने थर्ड पार्ट हटा दिया था, चलो वापस ले आते हैं, क्या दिक्कत है। हम्म, कॉपी कर लेते हैं तो अपना आ जाएगा। देखो ये फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन हो गया, इधर हम सेकंड बना लेंगे या थर्ड या फोर्थ। चलो सेकंड वाले का जो सॉल्यूशन था वो मैं यहीं लिख देता हूं आपके लिए फटाफट से, बस दो मिनट रुक जाना जरा, फटाफट मिटा दूं, फट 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 ऐसे। देखो सेकंड वाले का आंसर आपका क्या आया था, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एजी प्लस क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन 10 की पावर माइनस फिफ्टीन, ठीक है, ये हो गया था सेकंड का। चलो अब आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे थर्ड पार्ट की, सी वाले की। ध्यान से देखना जरा, बहुत ध्यान से, थोड़ी देर रुक जाओ बस काम हो जाएगा। आप पूरा समझ के जाओ अगर आप समझने आए हो तो। और जेईई मेन और नीट वाले अगर है तो तुरंत वीडियो बंद करके सोने चले जाओ, कोई मतलब नहीं है तुम्हारे लिए, है ना। तुम्हारा पढ़ा दिया मैंने भाई, पीपीटी वगैरह पढ़ा दिया तुम्हें, तुम्हें मैंने क्या पढ़ा दिया, SOLUBILITY वगैरह पढ़ा दी, कॉमन आयन पढ़ा दिया, बस हो गया काम, कितना पढ़ोगे। चलो थर्ड पार्ट क्या कहता है, पढ़ना जरा। थर्ड पार्ट में ये कह रहे हैं concentration of I minus and Cl minus when AgBr start precipitating. देखना जरा ध्यान से, देखना, देखो जरा ध्यान से क्या पूछा है। AgBr जब पीपीटी बनना चालू होगा, क्या बोला, जब AgBr पीपीटी बनना चालू होगा ये ये तो बताओ ये वाला और ये वाले आयन की कॉन्सेंट्रेशन क्या होगी, मतलब आई माइनस और Br माइनस की। मुझे एक बात बताना, आपने जो सीक्वेंस बोला था क्या, पहले ये प्रेसिपिटेट होगा, फिर ये प्रेसिपिटेट होगा और फिर ये प्रेसिपिटेट होगा, इसी सीक्वेंस में प्रेसिपिटेट होगा।
जब ये प्रेसिपिटेट होगा तो ये दोनों प्रेसिपिटेट नहीं होंगे। तो जब AgI प्रेसिपिटेट हो रहा होगा तो इनकी और इनकी कॉन्सेंट्रेशन 0.1 0.1 रहेगी, सॉरी 0.01 0.01 रहेगी, 10 की पावर माइनस टू। जब ये पीपीटी हो चुका है, अब इसकी बारी आई, किसकी? इसकी। अब इसकी बारी अगर आई है तो जब ये पीपीटी हो रहा होगा, ये तो हो चुका होगा, ये हो रहा होगा और ये तो अभी भी नहीं होगा। मतलब सीधी सी कहानी क्या है, ध्यान से समझना जरा जो मैं कहना चाह रहा हूं। देखो सीक्वेंस क्या था आपका पीपीटी का, सबसे पहले AgI प्रेसिपिटेट हो रहा है, फिर AgBr प्रेसिपिटेट होगा, उसके बाद बारी आएगी AgCl की, ठीक है ना, यही यही था ना पीपीटी का सीक्वेंस। तो मुझे एक बात बताओ, जब ये प्रेसिपिटेट हो चुका है उसके बाद इसकी बारी है, जब ये प्रेसिपिटेट हो रहा होगा तो ये थोड़ी होगा, मतलब concentration of I minus and Cl minus when AgBr start precipitating, मैं Cl माइनस उतना ही रहेगा। ये बात समझे क्या? जब AgBr प्रेसिपिटेट होना स्टार्ट होगा तो उस टाइम पे Cl माइनस वैसे ही पड़ा होगा, वो इंतजार करेगा कब Ag प्लस की कॉन्सेंट्रेशन 10 की पावर माइनस आठ और उससे ज्यादा हो जाए, तभी हम पीपीटी बनाएंगे, हम पीपीटी नहीं बनाएंगे। मतलब AgCl, AgBr के टाइम पे ये दोनों सेम रहेंगे। मतलब अगर मैं सीधा सीधा सीक्वेंस बोलूं क्या, AgI अगर प्रेसिपिटेट हो रहा होगा तो ये दोनों नहीं होंगे, मतलब इसने पीपीटी होना स्टार्ट किया तो ये दोनों नहीं है, ठीक है, मतलब Br माइनस Cl माइनस यहां पर point zero one, point zero one है। जब ये पीपीटी बनाएगा तो ये पॉइंट जीरो वन है, ये बनाएगा तो ये तो कुछ ना कुछ हो ही चुके होंगे पीपीटी, है ना। तो अगर Cl माइनस पॉइंट टेन की पावर माइनस टू है, मतलब AgBr ही प्रेसिपिटेट होना स्टार्ट हुआ ये वाला, अगर ये पीपीटी स्टार्ट किया तो इसका पीपीटी नहीं बनेगा, इसका बन चुका होगा, लेकिन हां इसका कुछ थोड़ा बहुत अमाउंट बचा होगा तो वो निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे? AgBr जब पीपीटी हो रहा था उस टाइम पे कॉन्सेंट्रेशन क्या होगी, निकाल चुके हैं हम पीछे। जब AgBr प्रेसिपिटेट बनाएगा तो 10 की पावर माइनस इलेवन, ठीक है, ये कॉन्सेंट्रेशन उठा लेते हैं। क्या, ध्यान से देखना जरा, when AgBr, when AgBr start, starts PPTing, जब AgBr प्रेसिपिटेट बनाना स्टार्ट करेगा उस टाइम पर Ag प्लस की कॉन्सेंट्रेशन कितनी आएगी, 10 की पावर माइनस इलेवन आएगी। और अब इसी कॉन्सेंट्रेशन पर I माइनस कितना होगा, तो अब आपको वो पुट करके देखना पड़ेगा। कैसे, Ag plus into I minus is equal to Ksp of AgI, यही लिखोगे आप। और यहां पर तुम इसका पुट कर दो कॉन्सेंट्रेशन 10 की पावर माइनस इलेवन, और बचा खुचा आई माइनस निकाल लो जो कि बहुत कम होने वाला है। देख लो आप, इसी से ही समझ में आ रहा है, बहुत कम होने वाला है, मतलब 10 की पावर माइनस सिक्स, सही है ना, 10 की पावर माइनस इलेवन वहां जाएगा, प्लस इलेवन हो जाएगा सिक्स।
ठीक, तो देखो कितना कम है, टेन की पावर माइनस टू मोलर इनिशियली था, बहुत सारा पीपीटी हो चुका था पहली बार जब एजीआई प्रेसिपिटेट बना रहा था। अब एजीबीआर प्रेसिपिटेट बना रहा है तो उस टाइम पे ये भी थोड़ा थोड़ा हो रहा है, एजीबीआर तो बहुत हो रहा होगा प्रेसिपिटेट, लेकिन ये भी थोड़ा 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 कितना, टेन की पावर माइनस सिक्स मोलर कितना कम होता है, है ना, बहुत कम। अगर आप परसेंटेज में निकालोगे तो 99.98% पीपीटी हो चुका होगा ये पहले ही, पहली बार में अपने टाइम पे। और जब एजीबीआर प्रेसिपिटेट बना रहा होगा तो उस टाइम पे कितना, 99.98 तो 0.02 के आसपास बचा होगा, तो वो भी हो जाएगा प्रेसिपिटेट, है ना। तो ये कहानी है। तो फिर सुन लो, बहुत ध्यान सुन लो, अच्छे सुन लो। क्या, जब एजीबीआर प्रेसिपिटेट हो रहा होगा तो Cl माइनस प्रेसिपिटेट नहीं बनाएगा, ये बनाएगा। कितना बनाएगा, बहुत कम बनाएगा। क्यों, जब इसकी बारी आई थी, ये सबसे पहले प्रेसिपिटेट हुआ था तो बहुत कर लिया था इसने, 99.98% तक पीपीटी बना लिया था, अब 0.02% बचा था तो वो यहां बना लिया उसने। ठीक, चलो भाई सी वाला हो गया। अब चलते हैं डी वाले पर। लास्ट पार्ट, लास्ट पार्ट क्या कहता है, पहले ये हटा दें जरा, कहानी समझ में आई होगी आपके अगर आप वाकई में jee एडवांस के कैंडिडेट हो तो, अदरवाइज ऐसी कोई जरूरत नहीं है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो छोड़ भी सकते हो टॉपिक, है ना। <laughs> क्या है, आएगा आएगा तो नहीं आएगा नहीं आएगा, देख लेंगे। अगर समझना चाहते हो तो बहुत अच्छे से समझो, मैं बढ़िया तरीके से समझाता हूँ ये चीज, है ना। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी आर माइनस, ध्यान से देखना जरा, concentration of B R minus and I minus when AgCl start precipitating. मुझे एक बार बताओ, प्रेसिपिटेशन का ऑर्डर क्या था? एजीआई, एजीबीआर, एजीसीएल, ये पीपीटी का ऑर्डर था। जब ये प्रेसिपिटेट हो रहा होगा तो ये दोनों नहीं हो रहे होंगे, मतलब ये बनेंगे ही नहीं उस टाइम पे, मतलब सिर्फ बी आर माइनस और सिर्फ सीएल माइनस मिलेगा। ठीक, जब ये प्रेसिपिटेट हो रहा होगा तो ये सिर्फ सीएल माइनस मिलेगा, जब ये प्रेसिपिटेट हो रहा हो तो ये तो पहले ही हो चुके हैं ना, लेकिन जो भी बचा खुचा अमाउंट है वो निकाल लेते हैं। कब? जब एजीसीएल प्रेसिपिटेट बना रहा था। ठीक है, तो ध्यान से देखना, जैसे मैंने यहां सॉल्व किया है when AgBr start precipitating, वैसे ही मैं लिखूंगा when AgCl starts precipitating। ध्यान से देखना जरा, when AgCl starts precipitating, जब AgCl प्रेसिपिटेट करना स्टार्ट होगा तो उस टाइम पर Ag प्लस कॉन्सेंट्रेशन कितनी निकाली अपन ने, देखो जरा, Ag प्लस कॉन्सेंट्रेशन शुरू में ही निकाल चुके हैं अपन, 10 की पावर माइनस एट, देखो 10 की पावर माइनस एट, तो 10 की पावर माइनस एट हमने कॉन्सेंट्रेशन निकाली है। देखो तो यहां लिख रहा हूं मैं क्या, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ Ag प्लस कितनी, 10 की पावर माइनस एट। अब इस कॉन्सेंट्रेशन पर AgBr और AgI के लिए सॉल्व करके देख लेंगे कि कितना बचा खुचा, बहुत कम होगा, लेकिन जितना भी होगा हमें तो निकालने के लिए बोला गया है ना, जितना भी होगा हमें निकालने के लिए बोला गया है, निकाल लेते हैं। देखो मैं AgBr के लिए लिखूं, क्या concentration of Ag plus into concentration of Br minus is equal to KSP, यही लिखूंगा। एजी प्लस कितना लेना है, टेन की पावर माइनस है, जब ये प्रेसिपिटेट होना स्टार्ट होगा तो वही पुट करोगे यहां पे। बी आर माइनस मुझे निकालना है, केएसपी कितना दिया था एजीबीआर का, टेन की पावर माइनस थर्टीन दिया था क्या, कितना गिवन था केएसपी, हाँ माइनस थर्टीन इसका, माइनस सेवनटीन उसका है, ठीक है। हम्म, तो बी आर माइनस यहां से कितना आ गया, बी आर माइनस आ गया बेटा आपका टेन की power minus thirteen upon eight, आठ सात पंद्रह, मतलब आठ पांच तेरह होगा ना, नौ दस ग्यारह बारह तेरह, माइनस पांच, देखो सही है। हाँ, तो जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो टेन की पावर माइनस फाइव आएगा, मतलब बहुत ही कम अमाउंट बचा है जो प्रेसिपिटेट होना है, लेकिन फिर भी हमें निकालना है, वही पूछा क्वेश्चन में, ये आ गया। सिमिलरली एजीआई का निकालो, एजीआई तो देखो भाई पहले ही मैक्सिमम हो गया था, फिर एजीबीआर के टाइम पे भी कुछ थोड़ा बहुत बचा था, अब एजीसीएल में बहुत कम बचेगा। देखो जरा चेक कर लेते हैं अपन एजीआई के लिए, तो यहां बचा खुचा जो भी होगा वो निकाल लेंगे। कैसे, एजी प्लस इंटू बेटा आई माइनस, ध्यान से देख लो जरा बस थोड़ी देर, केएसपी, ठीक है। एजी प्लस कितना है, टेन की पावर माइनस एट है, आई माइनस मुझे निकालना है, एजीआई का कितना था, केएसपी टेन की पावर माइनस सेवनटीन था इसका, ठीक। मतलब आई माइनस तुम्हारा क्या आ गया, आई माइनस आ गया आपका कॉन्सेंट्रेशन टेन की पावर माइनस सेवनटीन अपॉन आठ, आठ आठ नौ, नौ आ जाएगा टेन की पावर माइनस नाइन, सही ना, दस सत्रह आठ सत्रह आठ, है ना, टेन की पावर माइनस नाइन। सोचो कितना कम है, देख लो कितना कम आया, ठीक है। तो ये कहानी थी इसकी, concentration of B R minus I minus जब एजीसीएल प्रेसिपिटेट होना स्टार्ट होगा। समझ गया कहानी? शुरू से एक बार फिर देखेंगे। देखो जरा क्या था, मैंने आपको ये बताया था, समझा देता हूं थोड़ा सा दो मिनट और, भाई इतना समझाया तो थोड़ा और समझ लो। एक्चुअल में क्या, अच्छा एक काम करते हैं, एक अच्छे से उससे समझ लेते हैं, मजा आ जाएगा। कहानी कुछ ऐसी थी, ध्यान से देखना जरा। कहानी कुछ ऐसी है कि यहां लिख रहा हूं मैं concentration of Ag plus, concentration of क्या, एजी प्लस, ठीक है। अब एजी प्लस की कॉन्सेंट्रेशन क्या क्या आई थी, ठीक है, आप पीछे देखोगे तो आपको मिलेगा, मैं लिख देता हूं यहां। टेन की पावर माइनस फिफ्टीन, एक ये कॉन्सेंट्रेशन आई थी, ठीक है, और एक आई थी टेन की पावर माइनस थर्टीन, एक ये आई थी, और एक आई थी टेन की पावर माइनस एट, शुरू में जो निकाली थी। अब आपको क्लियर समझ में आएगा सवाल, ध्यान से बस दो मिनट समझ लो। मैं आपको दिखाऊं जरा कहां निकाली थी, ये देखो, माइनस एट, माइनस, अच्छा माइनस इलेवन थी और एक टेन की power minus fifteen, minus eleven है, सॉरी माइनस इलेवन, यहां पे इधर माइनस इलेवन आई थी। देखो जरा, एजी प्लस की कॉन्सेंट्रेशन मेरी तीन आई थी, कब? एजीसीएल निकालते टाइम टेन की पावर माइनस एट मोलर आई थी, एजीबीआर के सॉल्व करते टाइम टेन की पावर माइनस इलेवन आई थी, और एजीआई सॉल्व करते टाइम टेन की पावर माइनस फिफ्टीन आई थी। अब कहानी क्या है, अब ध्यान से समझना, अब आएगा मजा। देखो, जब तुम्हारी एजी प्लस की कॉन्सेंट्रेशन टेन की पावर माइनस फिफ्टीन तक है, मतलब नीचे से आ रहे हो आप, सपोज यहां पे टेन की पावर माइनस पच्चीस होगी या माइनस तीस होगी, जो भी है, यहां कम होगी और यहां ज्यादा होगी, टेन की पावर माइनस फोर माइनस थ्री इस टाइप से, है ना, ऐसे आप आ रहे हो। तो जब कॉन्सेंट्रेशन तुम्हारी तुम्हारी बढ़ती जा रही है, ठीक है, पहले बहुत कम थी, बढ़ती जा रही है, कब तक? टेन की पावर माइनस फिफ्टीन तक, तब तक कुछ भी नहीं होना, तब तक कुछ भी नहीं होना, नो प्रिसिपिटेशन, नो पीपीटी। क्यों? क्योंकि इस टाइम पर, इस टाइम पर केएसपी इज ग्रेटर देन क्या है, इस टाइम पर केएसपी इज ग्रेटर देन क्या है, केआईपी है, तो कोई पीपीटी नहीं बनेगा इस टाइम पे, कोई पीपीटी नहीं बनेगा, ठीक है, नो पीपीटी। अब जैसे ही टेन की पावर माइनस फिफ्टीन से आप ऊपर जाओगे, इससे जैसे ही ऊपर जाओगे कहां तक, इधर तक, तो क्या होगा, एजीआई, एजीआई प्रेसिपिटेट्स। सबसे पहले एजीआई प्रेसिपिटेट होगा कब तक, यहां तक। जैसे ही आप यहां जाओगे तो क्या पीपीटी होना स्टार्ट हो जाएगा, एजीबीआर प्रेसिपिटेट्स। कब तक, माइनस एट तक। समझ गए कहानी? जैसे ही आप इससे ऊपर जाओगे, इसके ऊपर आप जाओगे तो एजीसीएल प्रेसिपिटेट्स, ऐसा। तो मुझे एक बात बताओ, क्या एजीआई इतने हिस्से में ही प्रेसिपिटेट होगा? नहीं, जब एजीबीआर प्रेसिपिटेट होता है तब भी एजीआई कुछ ना कुछ प्रेसिपिटेट होता है, और एजीसीएल के टाइम पे भी कुछ ना कुछ प्रेसिपिटेट होता है। मतलब मुझे ये चीज एडिट करने की जरूरत है। क्या, कैसे एडिट करना है? एजीआई प्रेसिपिटेट होगा कहां से कहां तक? एजीआई होगा फुल यहां से यहां तक, मतलब टेन की पावर माइनस फिफ्टीन से जैसे ही आप कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाओगे, एजीआई पूरे हिस्से में, मतलब पूरे के पूरी कॉन्सेंट्रेशन पे प्रेसिपिटेट होगा। पहले यहां से लेकर यहां तक बहुत ज्यादा हो जाएगा, फिर धीमे धीमे प्रेसिपिटेट कम होता जाएगा, लेकिन होगा जरूर। सेम टू सेम इसके लिए भी वही है, एजी बीआर के लिए क्या, एजीबीआर इस हिस्से से इस हिस्से तक पूरा प्रेसिपिटेट होगा, क्यों? जब एजी एजीसीएल प्रेसिपिटेट होता है उस टाइम पर एजीबीआर कुछ ना कुछ प्रेसिपिटेट होता है, है ना। और एजीसीएल जब प्रेसिपिटेट होना स्टार्ट होगा तो सभी प्रेसिपिटेट हो रहे होंगे। देखो एजीसीएल के टाइम पे तीनों प्रेसिपिटेट होते हैं। मैंने आपको सवाल इसलिए कराया, वो बहुत अच्छा सवाल है। एजीसीएल के टाइम पे जब एजीसीएल प्रेसिपिटेट होना स्टार्ट होता है तो तीनों प्रेसिपिटेट होते हैं। जब एजीबीआर प्रेसिपिटेट होना स्टार्ट होता है तो इस ये वाला और नीचे वाला ये दोनों होते हैं, ऊपर वाला प्रेसिपिटेट नहीं होता। जब एजीआई प्रेसिपिटेट होता है तो यही होता है, ये दोनों नहीं होते। इसलिए तो मैंने बोला था कि जब पहला आयन प्रेसिपिटेट होगा तो इन दोनों की कॉन्सेंट्रेशन वही रहेगी जो सॉल्यूशन में है, क्योंकि वो प्रेसिपिटेट होंगे ही नहीं। जब ये वाला आयन प्रेसिपिटेट होगा तो इसकी कॉन्सेंट्रेशन वही रहेगी जो सॉल्यूशन में रहेगी। समझ गए कहानी पूरी की पूरी क्या है? ये कहानी है। इधर तो सभी सॉल्ट का केएसपी केआईपी से ज्यादा है, बाकी इन पोजीशन पर इनका KSP less than KIP आएगा। जैसे यहां लिखना चाहूं इधर, इधर इस वाले पोर्शन में तो KSP is less than KIP AgI के लिए, ठीक है, एजीआई के लिए। अब जैसे एजीबीआर प्रेसिपिटेट होना स्टार्ट हो गया तो इस पॉइंट के ऊपर जाओगे तो एजीसीएल सॉरी एजीबीआर का केएसपी लेस देन केआईपी तो प्रेसिपिटेट होना स्टार्ट हो जाएगा, और, और ऊपर जाओगे उस पॉइंट के ऊपर टेन की पावर माइनस एटीन, एट के, सॉरी टेन की पावर माइनस एट के, तो KSP is less than KIP start हो जाएगा। ऐसा कहानी होती है ये, ठीक है, समझ गए कहानी पूरी? देखो समझ में आई है तो बहुत अच्छी बात है। कोशिश तो मैंने भरपूर की है कि आपको हर एंगल से समझा दें, क्योंकि सिलेक्टिव प्रेसिपिटेशन jee एडवांस के लिए इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए मैंने बता दिया। नेट, नीट और मेन वाले बिल्कुल भी इस चीज पर फोकस ना करें, एकदम डरावनी चीजें उनको लगेंगी। तो आपको सिर्फ नीट और मेन वालों के लिए बता दूं, पहला पॉइंट क्या, सिंपल SOLUBILITY पढ़नी है तुम्हें। दूसरा पॉइंट क्या, आ, आपका कॉमन आयन इफेक्ट में SOLUBILITY पढ़नी है। और तीसरा पॉइंट क्या, प्रेसिपिटेशन केएसपी केआईपी वाली चीज पढ़नी। बस इतना पढ़ लेना तो काम हो जाएगा। बाकी पूरा का पूरा टॉपिक जितने बाकी पढ़ाए हैं सब jee एडवांस के लिए, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय। आपको मैं एक चीज और बोल दूं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं मैं आपको, बोलने जा रहा हूं मैं आपको, ध्यान से सुनिएगा। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है दुनिया की क्या, थैंक यू, ठीक है, चलो ओके बाय बाय।